हेलो एवरीवन, मैं Rahul Singhai आप सभी का स्वागत करता हूं Step Up Academy में। और आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 10th Civics का सेकंड चैप्टर federalism. इसका ये वन शॉट वीडियो है, आपके एग्जाम के पर्पज से हम इसको बहुत जल्दी कवर करेंगे, लेकिन याद रखिएगा कि भाई जल्दी ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन इसमें कुछ भी छूटने वाला नहीं है और कुछ भी ऐसा नहीं होगा जो आपको समझ में ना आए। और मान लीजिए फिर भी आपको समझ में नहीं आती है कोई चीज़, तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं जिनके आंसर मैं आपको दूंगा। ठीक, तो federalism की बात करते हैं। इस चैप्टर के पहले हमने फर्स्ट चैप्टर पढ़ा है Civics का, वो है पावर शेयरिंग। और उस चैप्टर में हमने four different forms of power sharing पढ़े थे। Power sharing between different organs of government, जिसे हमने कहा था horizontal power sharing. Power sharing between different levels of government, जिसे हमने कहा था vertical power sharing. Power sharing between different social groups, and fourth था power sharing between different political parties, pressure groups and movements, है ना। तो ये जो चैप्टर है, हमने जो सेकंड वाला पार्ट पढ़ा था power sharing between different levels of government, ठीक है, जिसे हमने वर्टिकल पावर शेयरिंग कहा था, ये federalism पूरा का पूरा उस पोर्शन को एक्सप्लेन करता है। वर्टिकल पावर शेयरिंग को ही हम कहते हैं federalism, मतलब इसमें डिफरेंट लेवल्स के बीच में पावर शेयर कैसे हो रही है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, और आखिरी में इस चैप्टर में हम ये देखेंगे कि कैसे India में डिसेंट्रलाइजेशन हो रहा है। तो मेन पार्ट्स यदि हम देखें इस चैप्टर के, तो पहले federalism की डेफिनेशन, फिर उसके फीचर्स, फिर India को हम कैसे कह सकते हैं कि एक फेडरल कंट्री है, और फिर India में federalism कैसे प्रैक्टिस होता है, और आखिरी में federalism को और अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करने के लिए जो डिसेंट्रलाइजेशन किया गया उसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो ये हमारे लिए बहुत एग्जाम के पर्पज से तो ये इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन ये चैप्टर हमें अपनी जो सोशल लाइफ है, हम India में रह रहे हैं तो India में पॉलिटिकल सिस्टम कैसा है, पावर शेयरिंग अरेंजमेंट्स कैसे हैं इन डिफरेंट लेवल्स के बीच में, इनको समझने के लिए ये चैप्टर हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एग्जाम में मार्क्स गेन करने के लिए तो इसको पढ़ना ही है, लेकिन उससे भी ज्यादा जरूरी है कि हम India में रह रहे हैं तो India में कौन सी गवर्नमेंट के पास क्या पावर है और क्यों है, इसको समझना जरूरी है, जो हमें इस चैप्टर में समझ में आएगा। ठीक है, तो हम शुरुआत करते हैं वापस से वही बेल्जियम और श्रीलंका की स्टोरी से। ठीक, हमने बेल्जियम और श्रीलंका की स्टोरीज पढ़ी थी और इसमें हमने देखा था कि बेल्जियम की जो स्टोरी थी, इस बेल्जियम की स्टोरी में हमने ये देखा था कि बेल्जियम में स्टेट गवर्नमेंट्स पहले से थी, यानी कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल यूनिट्स होती हैं, है ना, फेडरल यूनिट्स जिन्हें हम कहते हैं, तो बेल्जियम में भी डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट थे, ठीक है। लेकिन इन, इन स्टेट गवर्नमेंट्स के पास जो पावर थी वो पावर कभी भी सेंट्रल गवर्नमेंट उनसे छीन सकती थी। ऐसा नहीं है कि ये जो स्टेट्स थी इनके पास पावर नहीं थी, है ना। बेल्जियम में हमने देखा था कि कॉन्स्टिट्यूशन है, बेल्जियम में हमने देखा था कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसने रीजनल गवर्नमेंट्स को पावर्स दी हुई हैं, ठीक है। तो रीजनल गवर्नमेंट एग्जिस्ट कर रही थी और इनके पास पावर्स भी थी, लेकिन समस्या क्या थी? समस्या ये थी कि इनके जो रोल्स और पावर्स हैं ये इनको सेंट्रल गवर्नमेंट ने दिए थे और ये कभी भी वापस लिए जा सकते थे, कभी भी विड्रॉ किए जा सकते थे, ठीक है। ये समस्या थी। ये समस्या दूर कब हुई? 1993 में, जब बेल्जियम के कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस आ गए, है ना। पावर शेयरिंग वाले चैप्टर में हमने चेंजेस देखे थे, यदि आप भूल गए हैं तो वापस से उस वीडियो को रेफर कीजिए और आप देख सकते हैं कि 93 में बेल्जियम के कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से चेंजेस आए थे, ठीक है। तो 93 में जो चेंजेस आए उन चेंजेस के बाद हम ये देखते हैं कि बेल्जियम में एक सेटलमेंट हो गया है बिल्कुल कि अब स्टेट गवर्नमेंट की पावर जो है ना वो उससे नहीं छीन सकता। मतलब कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस आए यहां पर, इससे क्या हुआ, यूनिटरी गवर्नमेंट हुआ करता था बेल्जियम, अब ये यूनिटरी गवर्नमेंट से शिफ्ट हो गया है, क्या बन गया है, federal form of government. Sri Lanka में ऐसा नहीं हुआ था। श्रीलंका में हमने देखा था कि भाई श्रीलंका में जो सिन्हलीज थे वो डोमिनेट कर रहे थे, पावर शेयर नहीं कर रहे थे। तो सिन्हलीज में, अ, श्रीलंका में हम ये देखते हैं कि यूनिटरी गवर्नमेंट ही चल रही थी, यूनिटरी सिस्टम ही चल रहा था। तमिल लीडर्स जरूर चाह रहे थे कि श्रीलंका एक फेडरल कंट्री बन जाए, लेकिन because of many practical reasons, है ना, या उनके जो प्रैक्टिकल पर्पस थे उसके कारण श्रीलंका क्या रहा, एक यूनिटरी गवर्नमेंट। तो इस इमेज को देखकर हमें कुछ थोड़ा बहुत समझ में आ रहा है कि यूनिटरी गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट में क्या अंतर होता है, है ना। तो पहले जरा हम federalism की डेफिनेशन पढ़ते हैं और उसके बाद हम फिर यूनिटरी गवर्नमेंट की डेफिनेशन पढ़ेंगे और इन दोनों में डिफरेंस देखेंगे कि क्या है। तो federalism क्या है? It is a system of government. क्या है ये? एक सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है जिसमें पावर डिवाइडेड होती है सेंट्रल अथॉरिटी और वेरियस कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स के बीच में। तो डेफिनेशन क्या है? Federalism is a system of government, keywords याद रखेंगे, in which power is divided between a central authority and various constituent units of the country.
ये डेफिनेशन हो गई। लेकिन यदि तीन मार्क्स में पूछ लिया जाए तो और लिखना पड़ेगा। Federalism की डेफिनेशन एक मार्क की तो हो गई है, लेकिन तीन मार्क में कैसे लिखेंगे, इसमें और लिख देते हैं भाई कि फेडरेशंस में यूजुअली, है ना, ये वर्ड जरूर लिखना है, यूजुअली। फेडरेशन में क्या होता है, दो लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट होते हैं यूजुअली, है ना, बट India में तो तीन है, बट हम लिखते हैं यूजुअली दो लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट होते हैं। अब इसको डिफाइन कर देंगे दो लेवल ऑफ गवर्नमेंट को, एक पूरी कंट्री के लिए एक गवर्नमेंट होती है जिसे हम सेंट्रल गवर्नमेंट कहते हैं, और जो नेशनल इंटरेस्ट के टॉपिक है उन पर वर्क करती है, और जो डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन होता है उसके लिए स्टेट गवर्नमेंट होती है ना। तो एक क्या होती है गवर्नमेंट सारी कंट्री के लिए, ठीक है, और ये किस चीज पर फोकस करती है, किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, few subjects of common national interest, ठीक है, इसके लिए ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक। और दूसरी कौन सी होती है, स्टेट गवर्नमेंट होती है, एट द प्रोविंशियल लेवल या स्टेट के लेवल पर होती है, जो किस चीज पर फोकस करती है, they look after much of the day to day administration, ठीक है। ये दो ये तीन पॉइंट्स हम उसमें लिख देंगे तो ये क्वेश्चन का आंसर हमारा तीन मार्क्स का हो जाएगा, ठीक। तो federalism में क्या होता है, ये दोनों लेवल ऑफ गवर्नमेंट एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होते हैं, इनकी पावर्स एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होती हैं, ये एक दूसरे पर डिपेंडेंट नहीं है, बट कोऑर्डिनेशन होता है। इंडिपेंडेंट है इसका मतलब ये नहीं कि कोऑर्डिनेट नहीं करेंगे, मिलकर काम करेंगे। यूनिटरी सिस्टम इससे अलग है, कॉन्ट्रास्ट है बिल्कुल, है ना। ये कुछ ऐसी कंट्रीज हैं जिनका जो federalism फॉलो करती हैं, तो इसमें देखो वर्ल्ड की मेजर कंट्रीज नजर आ रही हैं, Canada, USA, Brazil, Russia, India, Australia, Pakistan, है ना, बहुत सारी ऐसी कंट्रीज हैं जो federalism फॉलो करती हैं। और नंबर ऑफ कंट्रीज की यदि हम बात करें फेडरल स्टेट्स की, बहुत ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है इनमें, है ना, यानी कि लगभग 19 या 20 कंट्रीज हैं ऐसी जो federalism फॉलो करती हैं, लेकिन इनमें वर्ल्ड की लगभग 40% पॉपुलेशन रहती है, ठीक है। अब जरा हम देखते हैं कि यूनिटरी गवर्नमेंट क्या होती है। इन दोनों में कॉन्ट्रास्ट है एकदम, किसमें, federalism में और यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में, बिल्कुल एक दूसरे से अलग है। यूनिटरी सिस्टम में क्या होता है, हम कह रहे हैं federalism में दो गवर्नमेंट तो होती हैं, ठीक है, दो लेवल ऑफ गवर्नमेंट तो होते हैं, लेकिन यदि हम यूनिटरी सिस्टम की बात करें तो यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में या तो एक ही लेवल ऑफ गवर्नमेंट होगा, दूसरा होगा ही नहीं, और मान लो यदि दूसरा लेवल ऑफ गवर्नमेंट है तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट के सबऑर्डिनेट होगा, जैसे कि बेल्जियम में था 1993 के पहले कि लोकल गवर्नमेंट्स थी, स्टेट लेवल की गवर्नमेंट्स थी, लेकिन उनके रोल्स और उनकी पावर्स उनको किसने दिए थे, सेंट्रल गवर्नमेंट ने, और सेंट्रल गवर्नमेंट कभी भी वो छीन सकती थी, है ना। तो यूनिटरी सिस्टम क्या होगा, इसको कैसे डिफाइन करेंगे, either there is only one level of government और sub units are subordinate to the central government. ठीक है, इसके अलावा जो यूनिटरी सिस्टम होता है, ये वन मार्क की डेफिनेशन हो गई, फिर तीन मार्क की बात करते हैं और दो पॉइंट्स आएंगे। क्या आएंगे? Central government can pass orders. ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर सकती है? ऑर्डर्स पास कर सकती है प्रोविंशियल लेवल पर जो गवर्नमेंट है या लोकल लेवल पर जो गवर्नमेंट है उनको। ठीक है, तो दो पॉइंट मिल गए भाई, एक तो डेफिनेशन मिल गई, दूसरा इसमें फीचर मिल गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो वो प्रोविंशियल या लोकल गवर्नमेंट को ऑर्डर पास कर सकती है। तीसरा पॉइंट क्या मिल जाएगा? फेडरल सिस्टम में ऐसा नहीं होता, ये कंपैरिजन हो गया। फेडरल सिस्टम में सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को ऑर्डर्स पास नहीं कर सकती। ठीक है, फेडरल गवर्नमेंट में क्या होगा? स्टेट गवर्नमेंट की खुद की पावर होती है और वो सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए आंसरेबल नहीं है। ठीक है, लेकिन याद रखिएगा इन दोनों में, federalism में दोनों level of government are answerable to the citizens of the country. ठीक है, क्योंकि democracy की बात हो रही है। ठीक है, तो चलो भाई देखो तीन पॉइंट्स कैसे मिल जाएंगे अपन को यूनिटरी सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट में कि ये कॉन्ट्रास्ट है, किससे कॉन्ट्रास्ट है? बिल्कुल फेडरल गवर्नमेंट से। पहला हमें डेफिनेशन मिल गई कि भैया जो लेवल, जो यूनिटरी सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट होता है उसमें एक ही लेवल ऑफ गवर्नमेंट होता है या जो सब यूनिट्स होती हैं वो सबऑर्डिनेट होती हैं। और तीसरा पॉइंट क्या हो जाएगा? Central government can pass orders to the provincial और लोकल गवर्नमेंट्स। ठीक है, इस तरीके से हम तीन मार्क का आंसर लिख सकते हैं। ठीक, देन उसका कंपैरिजन भी बता दिया, ये तीनों में कंपैरिजन हो गया भाई कि भाई सेंट्रल फेडरल गवर्नमेंट में ऐसा नहीं होता, फेडरल गवर्नमेंट में क्या होती है, स्टेट गवर्नमेंट की खुद की पावर्स होती है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट को आंसरेबल नहीं है। लेकिन दोनों फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट, दोनों लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट जो हैं, they are answerable, separately answerable to the people. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है फेडरेशन में। यूनिटरी सिस्टम में आंसरेबल नहीं होते, बट फेडरल सिस्टम में governments are answerable to the people. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका। ठीक है, तो फेडरल कंट्री कौन सी कहलाती है, कैसे पहचानेंगे कि कोई कंट्री फेडरल है कि नहीं? जल मान लीजिए वो मैप में मैंने आपको बताया कि भाई वर्ल्ड में लगभग 19 या 20 कंट्रीज हैं ऐसी जो federalism फॉलो करती हैं, तो हमने किस बेसिस पर कहा कि ये कंट्रीज फेडरल हैं? ठीक, तो जरा हम की फीचर्स देखते हैं federalism के, जिनके बेसिस पर हम ये कहते हैं कि वो कंट्री फेडरल है। ठीक है, सबसे पहला है फीचर जो बहुत ही नॉर्मल है, इसको देखकर आसानी से आप कह सकते हो कि फेडरल है कि नहीं, लेकिन अकेला ये फीचर मिलने से फेडरल नहीं होती। जो हम यहां पर सेवन फीचर्स पढ़ने वाले हैं federalism के, यदि ये सात फीचर्स किसी कंट्री में नजर आ रहे हैं तो वो फेडरल होगी। सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन में लिख देने से कोई कंट्री फेडरल नहीं हो जाती। यदि ये सातों फीचर्स हमें नजर आ रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में ना भी लिखा हो तब भी वो फेडरल होती है। जैसे India की बात करें, India के कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं लिखा कि India एक फेडरल कंट्री है, लेकिन federalism के सारे फीचर्स हमें नजर आएंगे। अभी हम देखते हैं कि कैसे India is a federal country. ठीक, पहला फीचर क्या है? दो या दो से ज्यादा लेवल्स होंगे गवर्नमेंट के, या लेवल्स की जगह कई बार टीयर्स वर्ड यूज करते हैं, टीयर्स या कुछ लोग इसको टायर्स प्रोड्यूस करते हैं, टू टायर्स ऑफ गवर्नमेंट। ठीक है, तो दो या दो से ज्यादा लेवल ऑफ गवर्नमेंट होते हैं। ठीक है, यहां पर मैं जरा India से कंपेयर करते हुए चल रहा हूं, वहां पर अपन उसको डिटेल में पढ़ेंगे, है ना। तो हम जानते हैं India में सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है या लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है। ठीक, पहला और सबसे आसान। दूसरा आ जाते हैं कि इसी से जुड़ा हुआ है दूसरा, कि ये जो डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट हैं, they have jurisdiction, different jurisdiction. अब ये ज्यूरिसडिक्शन क्या होता है? ज्यूरिसडिक्शन का मतलब है कि एरिया ऑफ योर कमांड, मतलब कितने एरिया में तुम कमांड कर सकते हो। अब ये एरिया जो होता है ये जियोग्राफिकल भी हो सकता है या फिर इन टर्म्स ऑफ सब्जेक्ट्स भी हो सकता है। जैसे हम यहां पर कह रहे हैं सब्जेक्ट्स के टर्म्स में, ठीक है, कि ये जो डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट हैं ये सेम सिटीजन्स को गवर्न कर रहे हैं, लेकिन इनका ज्यूरिसडिक्शन अलग होता है तीन चीजों में, टैक्सेशन, लेजिस्लेशन एंड एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, लेजिस्लेशन यानी लॉ बनाना, भाई कौन सी चीज पर कौन लॉ बना सकता है, ज्यूरिसडिक्शन में आ गया ना सब्जेक्ट, कि भाई एजुकेशन पर कौन लॉ बनाएगा, पुलिस के ऊपर कौन लॉ बनाएगा, एग्रीकल्चर के ऊपर कौन लॉ बनाएगा, टैक्सेशन कौन सा टैक्स कौन कलेक्ट करेगा, ठीक है, एंड एडमिनिस्ट्रेशन कि भाई डिस्ट्रिक्ट लेवल का एडमिनिस्ट्रेशन है, उसमें भी वेरियस स्टेज स्टेजेस होती हैं, तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर सेंट्रल गवर्नमेंट किस चीज को कंट्रोल करेगी और स्टेट गवर्नमेंट किस चीज को कंट्रोल करेगी, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट किस चीज को कंट्रोल करेगी। तो हमने क्या देखा, फॉर एग्जाम्पल मैं India का एक सिटीजन हूं, मेरे ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट भी रूल कर रही है, स्टेट गवर्नमेंट भी रूल कर रही है और लोकल गवर्नमेंट भी रूल कर रही है। अब मान लो मैं एक टैक्सेशन की बात करूं, तीनों टैक्स कलेक्ट करती हैं। मैं एक सिटी में रह रहा हूं, एक बड़ी सिटी में रह रहा हूं, तो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन मेरे से प्रॉपर्टी टैक्स लेगी, मुझे नगर निगम में जाके प्रॉपर्टी टैक्स पे करना पड़ेगा हर साल, ये ले रहे हैं। पहले स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के टैक्सेस अलग होते थे, लेकिन अब जीएसटी लग गया है। जीएसटी यानी गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, तो उसमें भी होता है एक सीजीएसटी होता है, एक एसजीएसटी होता है, एक सेंट्रल गवर्नमेंट का और एक स्टेट गवर्नमेंट का, उसी में से आधा आधा जाता है दोनों को, है ना। तो अब हम मान लीजिए वो जीएसटी पे कर रहे हैं, किसी रेस्टोरेंट में मैंने खाना खाया तो वहां मैंने जीएसटी पे किया, है ना। यदि एसी वाला रेस्टोरेंट है, पक, पक्का बिल आ रहा है तो उसमें जीएसटी पे करते हैं अपन। वहाँ पर हमने देखा कि उसमें एसजीएसटी और सीजीएसटी अलग अलग लिखा होता है, आधा स्टेट को जाता है आधा सेंट्रल को जाता है। तो यहाँ पर देखो ज्यूरिसडिक्शन सबका अलग अलग है इन सब्जेक्ट, इन सब सब्जेक्ट में, है ना, कि कौन से सब्जेक्ट पर कौन सा व्यक्ति, कौन सा लेवल ऑफ गवर्नमेंट लॉ बना सकता है, है ना। तो ज्यूरिसडिक्शन समझ में आ गया। एरिया ऑफ अथॉरिटी है, जिस समय जिस पर जिस एरिया पर उनकी अथॉरिटी है। जब हम पुलिस की बात करते हैं तो एक एरिया पर पुलिस का वो जियोग्राफिकल एरिया होता है, लेकिन जब हम गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं तो वो सब्जेक्ट मैटर में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो दो पॉइंट मिल गए, पहला मिल गया कि दो या दो से ज्यादा लेवल ऑफ गवर्नमेंट होते हैं। दूसरा क्या मिल गया कि ये डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट, चाहे वो एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, different levels of government same citizens को गवर्न करते हैं, जैसे कि मेरे को, लेकिन उनका ज्यूरिसडिक्शन अलग-अलग होता है। Different levels of government have different jurisdiction, ठीक है। ज्यूरिसडिक्शन अलग-अलग होता है। अब साथ में पूरा लिखना पड़ेगा, आधा अधूरा लिखोगे मार्क्स नहीं मिलेंगे। किन चीजों में? Specific matters of legislation, taxation and administration, इन चीजों में इनका ज्यूरिसडिक्शन अलग होता है। लेकिन ये पता कहाँ चलता है भाई कि ज्यूरिसडिक्शन कहाँ दिया हुआ है? तो हम ये देखते हैं इसी से जुड़ा हुआ है third feature, this jurisdiction is defined in the constitution. कहाँ पर होता है ये? स्पेसिफाइड इन द कॉन्स्टिट्यूशन। हर एक डिफरेंट लेवल ऑफ गवर्नमेंट का, डिफरेंट टीयर ऑफ गवर्नमेंट का ज्यूरिसडिक्शन कहाँ दिया हुआ है? कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है। ऐसा क्यों करते हैं? सो that ये जो डिफरेंट लेवल्स हैं इनका एग्जिस्टेंस और इनकी अथॉरिटी, एग्जिस्टेंस एंड अथॉरिटी ये कॉन्स्टिट्यूशनली गारंटीड रहे। लिखित में होना चाहिए ना, कॉन्स्टिट्यूशन में क्या है, लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसीलिए हम कह रहे हैं कि ये कॉन्स्टिट्यूशन में क्यों लिख दिए हैं, ताकि इनकी एग्जिस्टेंस और अथॉरिटी कॉन्स्टिट्यूशनली गारंटीड रहे, ठीक। लेकिन ये गारंटी भी तभी कहलाएगी ना जब कॉन्स्टिट्यूशन को आसानी से बदला ना जा सके। यदि कोई भी आसानी से बदल सकता है तो फिर ये गारंटी रहेगी नहीं। तो ये चौथा फीचर होता है कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड हमारे federalism का, कि कॉन्स्टिट्यूशन आसानी से बदला नहीं जाना चाहिए, है ना। Fundamental provisions of the constitution can not be changed like unilaterally. Unilaterally मतलब अकेले के दम पर, कोई एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट अकेले की दम पर फंडामेंटल प्रोविजंस चेंज नहीं कर सकता। ये चेंज हो सकता है, ऐसा नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज नहीं हो सकता, बहुत से लोग सोचते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज हो ही नहीं सकता, ऐसा नहीं है, हो सकता है बिल्कुल, बहुत सारे चेंजेस होते हैं, उनको हम अमेंडमेंट्स कहते हैं। लेकिन ये चेंज कब होगा? इसमें चाहिए क्या? कंसेंट। कंसेंट मतलब सहमति। किसकी सहमति चाहिए? Both the levels of government, central government and state government. ठीक है, consent of both the levels of government, दोनों की सहमति चाहिए तब जाके चेंज होता है। तो India का कॉन्स्टिट्यूशन कैसे चेंज होता है इस पे अभी हम चर्चा करेंगे। ठीक, अब मान लो ये चेंजेस हो रहे हैं लेकिन हमको लग रहा है कि सही नहीं है, सरकार गलत कर रही है, फिर हम क्या करें? तो हमारे पास कोई ऐसा सिस्टम है कि नहीं जिससे कि हम सरकार को गलत करने से रोक सकें? यदि वो चीज है हमारे पास तो तो federalism है। तो उसके लिए क्या चाहिए होते हैं? कोर्ट्स। लेकिन सिर्फ कोर्ट अकेले होने से नहीं चलेगा, ये कोर्ट्स पावरफुल होने चाहिए। तो यहां पर हमें फिफ्थ फीचर मिलता है federalism का कि कोर्ट्स के पास पावर होती होनी चाहिए टू इंटरप्रेट। इंटरप्रेट मतलब उसका मीनिंग बताना है ना, interpret the constitution and powers of different levels of government. ठीक है, डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट की पावर को इंटरप्रेट करना कि सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर क्या है, स्टेट गवर्नमेंट की पावर क्या है, लोकल गवर्नमेंट की पावर क्या है, यदि ये राइट कोर्ट के पास है और कॉन्स्टिट्यूशन में जो लिखा है उसका मीनिंग क्या है, ये यदि कोर्ट बता सकता है तो हम कहते हैं कि भैया federalism है। और कोर्ट का एक और काम होता है कि यदि डिस्प्यूट अराइज होता है तो वो डिस्प्यूट भी कौन रिजॉल्व करते हैं? ये कोर्ट। तो डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट के बीच में यदि डिस्प्यूट अराइज होता है तो ये डिस्प्यूट को रिजॉल्व भी कौन करेगा? कोर्ट करेंगे। मतलब कि they act as an umpire in case of disputes between the different levels of government. तो ये पांचवा फीचर है। ठीक है, तो कोर्ट से रिलेटेड मिल गया हमको कि कोर्ट होने चाहिए जिनके पास क्या पावर हो, to interpret the constitution and powers of different levels of government. ठीक है, और साथ में जब डिस्प्यूट अराइज हो डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट के बीच में तो इसको सॉल्व करने का काम भी करें कोर्ट्स। क्लियर है ये चीज? ठीक है, अब आ जाते हैं छठवें फीचर पर। बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है भैया। देखो सारी लड़ाई झगड़े की वजह क्या होती है? पैसा, है ना। आज भी हम देख रहे हैं लोग एक दूसरे से लड़ झगड़ रहे हैं, भाई भाई से लड़ रहा है तो पैसे के कारण। तो ये जो डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट हैं ये भी एक दूसरे से लड़ सकते हैं यदि पैसे की समस्या हो। तो federalism का छठवां फीचर होता है फाइनेंशियल ऑटोनॉमी। ठीक है, अब ये फाइनेंशियल ऑटोनॉमी कब आएगी? जब दोनों की इनकम के सोर्स क्लियरली डिफाइंड हो कि इसके पास पैसा यहां से आएगा, इसके पास पैसा यहां से आएगा, सेंट्रल के पास यहां से आएगा और स्टेट के पास यहां से आएगा।
तब जाके हम कहते हैं कि फाइनेंशियल ऑटोनॉमी है। तो छठवां फीचर मिल जाता है इससे हमें source of revenue. Source of revenue मतलब इनकम कहां से होगी। Source of revenue of each level of government are clearly specified. ऐसा क्यों? ताकि फाइनेंशियल ऑटोनॉमी रहे। ठीक है, ये हो जाएगा छठवां फीचर federalism का। और सातवां फीचर है कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए। फेडरल गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव ड्यूअल ऑब्जेक्टिव है। यदि वो ड्यूअल ऑब्जेक्टिव वो गवर्नमेंट अचीव कर पा रही है तो हम ये देखते हैं कि कंट्री फेडरल है। क्या है ये dual objectives? Safeguard and promote unity of the country. Country की unity को प्रोटेक्ट भी करे और प्रमोट भी करे। कब? खासतौर से तब जब diversity हो, मतलब कि एकोमोडेट regional diversity. ठीक है, क्या हो? Accommodate regional diversity. India में कितनी ज्यादा diversity है, है ना। ऐसे ही आजकल अपन को होमोजीनियस कंट्रीज नहीं मिलेंगी कि जहां एक ही टाइप के लोग रहते हैं। Diversity मिलेगी हर कंट्री में, किसी ना किसी टाइप की diversity मिलेगी। ठीक है, तो ये जो diversity है इसको एकोमोडेट करना और कंट्री की unity को मेंटेन करना, प्रमोट करना और उसको सेफगार्ड करना, ये ड्यूअल ऑब्जेक्टिव होता है federalism का। यदि ये मिल जाता है, ये दिख रहा है कंट्री में, तो हम कहेंगे कि वो फेडरल कंट्री है। लेकिन इससे एक और चीज क्लियर हो जाती है भाई, ये जो ड्यूअल ऑब्जेक्टिव हमने पढ़ा है इससे हमें दो एस्पेक्ट और क्लियर हो जाते हैं। किस चीज के लिए? Institutions and practice of federalism के लिए, कि ये federalism कब होगा, वो जो दो ऑब्जेक्टिव हैं वो कब अचीव होंगे। तो ऑब्जेक्टिव कौन से? To safeguard and promote unity of the country and accommodate diversity. ये दोनों ऑब्जेक्टिव कब अचीव कर पाएंगे हम? जब डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट जो हैं वो कुछ पावर शेयरिंग एग्रीमेंट्स को, पावर शेयरिंग के रूल्स को फॉलो करें, है ना। तो ये पहला, पहला हमको एस्पेक्ट मिल गया कि वो ड्यूअल ऑब्जेक्टिव कब कवर करेंगे, जब government at different level agree to some rules of power sharing. ठीक है, रूल्स तो बना लिए लेकिन ट्रस्ट भी तो होना चाहिए। तो दूसरा मिल जाएगा कि हमें हर एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट को ट्रस्ट होना चाहिए दूसरे, एक दूसरे पर कि they will abide by its part of agreement, है ना। मतलब दो चीजें होनी चाहिए, mutual trust and agreement to live together. साथ में रहने की इच्छा होनी चाहिए, साथ में रहना चाहते हैं और एक दूसरे पर ट्रस्ट करते हैं, तब ये चीजें सही से काम करती हैं। ये हर जगह काम करता है भाई, ये कॉन्सेप्ट ये हमारी लाइफ में भी काम करता है, है ना। यदि हम एक दूसरे पर ट्रस्ट नहीं करते और हम एक दूसरे के साथ रहना नहीं चाहते तो कुछ भी कर लो, लड़ाई झगड़ा होगा ही होगा, हम साथ नहीं रह पाएंगे, है ना। हम अपने पेरेंट्स की बात करें या फैमिली की किसी भी मेंबर की बात करें, हर जगह ये आइडिया चलता है, ट्रस्ट होना और एक साथ रहने की इच्छा होना जरूरी है। अब आपकी एक साथ रहने की इच्छा ही नहीं है, कुछ ना कुछ बहाना ढूंढ के निकल जाओगे, है ना। तो वैसे ही ये सिस्टम है, फेडरल सिस्टम, पॉलिटिकल सिस्टम है ये एक, सोशल सोसाइटी में भी यही सिस्टम चलता है और वही पॉलिटिक्स में भी चलता है कि federalism होगा, डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट साथ रह पाएंगे कब? जब म्यूचुअल ट्रस्ट होगा, एक दूसरे पर विश्वास होगा और एक साथ रहने की इच्छा होगी। और ये कब होगा? जब पावर शेयरिंग एग्रीमेंट्स होंगे, ठीक है, और ट्रस्ट होगा कि वो अपने अपने पार्ट को फॉलो करेंगे, ठीक है। तो ये सात फीचर्स हैं federalism के। जहां ये सातों चीजें नजर आ रही हैं जिस कंट्री में, वो कंट्री फेडरल कंट्री है, ठीक है। जहां इनमें से एक भी चीज मिसिंग है वो फेडरल कंट्री नहीं है, ठीक है। लेकिन हर एक फेडरेशन में हमें दिखता है कि ये जो बैलेंस ऑफ पावर है ना सेंट्रल और स्टेट के बीच में, ये अलग-अलग है, वेरिएशन है इसमें। एक फेडरेशन में ये सेंट्रल और स्टेट के बीच में बैलेंस ऑफ पावर अलग दिख रहा है, दूसरी फेडरल कंट्री में अलग दिख रहा है। तो वो जो 20 स्टेट की हमने, 19 स्टेट्स की हमने बात की, तो हर एक में ये balance of power between central and state government जो है वो वेरी करता है। कैसे, क्यों? तो इसकी हम बात करते हैं भैया, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि डिफरेंट हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में वो फेडरेशंस बनी है, ठीक है। कैसे बनी है इसको समझ के हम देखते हैं तो दो तरीके से फेडरेशंस जनरली बनती हैं, है ना, एक कमिंग टुगेदर और एक होल्डिंग टुगेदर। ये दो रास्ते हैं। कमिंग टुगेदर, छोटे छोटे सी यूनिट्स एक साथ आ गई, ठीक है, और उन्होंने एक बड़ी कंट्री बना ली, कमिंग टुगेदर फेडरेशन। तो एक हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट क्या हो गया, छोटी छोटी सी कंट्रीज थी, उनने सोचा यार ऐसे तो हमें दिक्कत हो जाएगी, कोई ना कोई हम पर फिर से कॉलोनियलिज्म के कारण अपना रूल स्टैब्लिश कर लेगा। उनने कहा हम सब एक हो जाते हैं, हम सब मिलकर एक बड़ी कंट्री बना लेते हैं, ठीक है, और मिलकर हम पावरफुल हो जाएंगे, हम पर कोई रूल नहीं कर पाएगा, हो सकता है हम दूसरों पर रूल करें। दूसरा होता है एक होल्डिंग टुगेदर। एक बड़ी कंट्री है, उसको लग रहा है कि यार क्या करें कि हम डिवाइड ना हो जाएं, ऐसा ना हो कि हमारी ये कंट्री टूट जाए छोटी छोटी सी कंट्रीज में। तो उसने कहा यार टूटेगी काहे के लिए, उनको पावर चाहिए, तो पहले से ही पावर दे दो।
टूटेगी नहीं। तो एक बड़ी सी कंट्री ने पावर छोटी यूनिट्स के साथ शेयर कर ली ताकि वो बड़ी यूनिट बनी रहे, है ना। तो ये दो तरीके के हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट हैं जिसमें फेडरेशंस बनती हैं, इन दोनों को हम चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कमिंग टुगेदर फेडरेशंस की, कि ये कमिंग टुगेदर फेडरेशंस क्या होती हैं। एक बेसिक आइडिया हमको पता चल गया कि ये क्या होता है, involves independent states coming together on their own, अपनी मर्जी से एक साथ आती हैं to form a bigger unit. ठीक है, ऐसा क्यों किया? So that by pooling their sovereignty. Sovereignty क्या होती है, ये आप कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन चैप्टर था नाइन्थ क्लास में, उसमें पढ़ चुके हैं और आप भूल गए हैं तो वीडियो में रेफर कर सकते हैं, हमारे चैनल पर इसका वीडियो आपको मिल जाएगा, व्हाट इज कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन वाला चैप्टर। ठीक है, इस वीडियो को देखकर आप अपने सारे डाउट्स जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, है ना, we the people of India, sovereignty, uh, here we the people of India solemnly constitute this nation into a sovereign, socialist, secular, democratic republic. तो उसमें sovereign, socialist, secular, democratic republic, इन सारे वर्ड्स के मीनिंग क्या हैं ये नाइन्थ में आप पढ़ चुके हैं। जिनको याद नहीं है दोबारा से पढ़ें, बहुत ही जरूरी है, आपको पता होना चाहिए कि ये चीजें क्या होती हैं, हमारी कंट्री है कैसी बेसिकली, और ये कितने अच्छे प्रिंसिपल्स हैं, ये कितनी अच्छी चीजें हैं। ठीक है, इसको अपन को याद रखना है। ठीक है, तो सोवरेनिटी क्या होती है मैं शॉर्ट में बता रहा हूं। सोवरेनिटी मतलब डिसीजन मेकिंग पावर। तो अपनी डिसीजन मेकिंग पावर को एक साथ पूल कर लिया, मतलब छोटी छोटी कंट्री सब मिलकर डिसीजन लेंगी एंड अपनी आइडेंटिटी रिटेन करके रखेंगी, उनकी आइडेंटिटी खत्म नहीं होगी, लेकिन इससे फायदा क्या होगा, उनकी सिक्योरिटी बढ़ जाएगी। तो कमिंग टुगेदर में पहला पॉइंट मिल गया, the first route is involves, first route involves independent states coming together on their own to form a bigger unit, so that by pooling their sovereignty and retaining their identity, they can increase their security. अब इसके examples ले लेते हैं, USA, Switzerland and Australia. ठीक है, इन सारी कंट्रीज में क्या होता है, जो कॉन्स्टिट्यूएंट स्टेट्स हैं दे हैव इक्वल पावर, जैसे कि फेडरल गवर्नमेंट के पास होती है। तो देखो भैया, यहां पर जैसे यूएसए की बात करें, लगभग 50 स्टेट्स हैं यूएसए में, है ना, 50 स्टेट्स तो थी, हो सकता है अब 51 हो गई हूं, मैं देख नहीं पाया अभी, करंट अफेयर्स से थोड़ा सा दूर हो गया हूं मैं। तो 50 स्टेट्स हैं। तो होल्डिंग, कमिंग टुगेदर फेडरेशन में क्या होता है, ये डिफरेंट स्टेट्स अपनी मर्जी से एक साथ आई और एक बड़ी कंट्री बना ली यूएसए। ऐसे में इन्होंने अपनी डिसीजन मेकिंग पावर एक साथ पूल करी, इससे क्या हुआ, उनकी आइडेंटिटी भी खत्म नहीं हुई, लेकिन उनकी सिक्योरिटी बढ़ गई है। और यहां पर हर एक स्टेट की पावर इक्वल है, 50 स्टेट्स हैं तो पचासों की पावर इक्वल है, किसी के पास ज्यादा या कम पावर नहीं है, सबके पास इक्वल पावर है। ठीक है, और वो स्ट्रांग है। और कैसी पावर है, फेडरल गवर्नमेंट के जितनी, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास भी कोई एक्स्ट्रा पावर नहीं है।
जितनी powerful state government, central government जितनी पावरफुल है उतनी ही पावरफुल स्टेट गवर्नमेंट्स भी हैं। ठीक है, तो ये क्या हो गया, ये कमिंग टुगेदर फेडरेशन। अब बात करते हैं हम होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन की, जो कि India है, है ना। इसमें क्या होता है, बड़ी कंट्री अपनी पावर डिवाइड करती है, है ना। तो इसमें क्या होगा, large country decide to divide its power between constituent states and the national government. तो बड़ी कंट्री ने सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच में पावर शेयर कर ली, जैसे कि India, स्पेन एंड बेल्जियम। ये होल्डिंग टुगेदर के एग्जाम्पल हैं। ठीक है, यहां पर अंतर क्या आ जाता है कि ये जो स्टेट्स हैं इनकी पावर इक्वल नहीं होती, आपस में भी इक्वल नहीं है और सेंट्रल गवर्नमेंट के बराबर भी नहीं है, है ना। तो ये जो कैटेगरी है इसमें क्या देख रहे हैं, central government tends to be more powerful. Central government की पावर थोड़ी सी ज्यादा होती है स्टेट के कंपैरिजन में। ठीक है, और कई बार क्या होता है, जो डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स हैं फेडरेशन में उनकी पावर भी इक्वल नहीं होती और कई बार तो कुछ स्टेट्स को स्पेशल पावर्स भी दी जाती हैं, जिनको हमारे यहाँ क्या कहते हैं, यूनियन टेरिटरीज। ठीक है, इसकी हम बात करेंगे अभी डिटेल में जब हम India के बारे में समझेंगे ना। अभी तो ये होल्डिंग टुगेदर और कमिंग टुगेदर हमने समझ लिया कि क्या होते हैं। अब इनको टेबलिक फॉर्म में लिख लेना भैया, क्योंकि तीन मार्क में क्वेश्चन पूछा जाता है generally, what is the difference between holding together and coming together, या पांच मार्क में पूछा जा सकता है यही क्वेश्चन, तो आपको टेबलिक फॉर्म में लिख देना है पॉइंट वाइज बिल्कुल। ठीक है, इसके लिए अपन लाइव सेशन लेंगे, बढ़िया डिटेल में समझेंगे कि क्वेश्चंस के आंसर किस तरीके से लिखना है अपन को एग्जाम में। ठीक, तो इसकी बात समझ, इतना समझ में आ गया होल्डिंग टुगेदर और कमिंग टुगेदर फेडरेशंस क्या होती हैं। ठीक है, अब बात करते हैं India की, कि ऐसा क्या है India में जिसके कारण हम कह रहे हैं कि ये एक फेडरल कंट्री है। और ऐसा सवाल क्यों आया, क्योंकि यहाँ बहुत ज्यादा diversity है। श्रीलंका और बेल्जियम में तो इतनी नहीं थी जितनी India में है। बेल्जियम में तो हमने तीन ही कम्युनिटीज देखी थी, French speaking, Dutch speaking and German speaking. और श्रीलंका में भी क्या, तमिल्स और सिन्हलीस। India में तो भरे पड़े हैं भाई, इतनी सारी स्टेट्स हैं, इतनी सारी यूनियन टेरिटरीज हैं, सबका कल्चर अलग अलग है, है ना। तो हम देख रहे हैं कि कई कल, कई लैंग्वेजेस हैं, कई रिलीजन्स हैं, कई रीजन्स हैं। तो ये देखें इनके बीच में पावर शेयरिंग अरेंजमेंट्स कैसे हैं कि नहीं है। फेडरल यदि नहीं होते ना तो हम ये पढ़ ही नहीं रहे होते। India एक फेडरल कंट्री है, इसीलिए हम ये पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। तो federalism क्या, क्या federalism कैसे India में प्रैक्टिस किया जाता है इसको भी पढ़ना है अपन को, लेकिन पहले पता तो चले कि फेडरल है कैसे है। वो सातों फीचर्स यदि दिखे हमें तो कहेंगे ना फेडरल है। तो हम अपनी हिस्टोरिकल शुरुआत करते हैं, क्योंकि हम जानते हैं हिस्टोरिकली अपन जान, हिस्टोरिकली एक फॉर्मेशन होता है। तो हिस्टोरिकली देखा जाए तो India का जो है ना फॉर्मेशन हुआ तो यूनियन ऑफ स्टेट बना।
कहीं लिखा नहीं कि फेडरल है, मतलब हम होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन है। होल्डिंग टुगेदर है ये भी मैं प्रूव करूँगा। हमने जो फीचर देखे ना होल्डिंग टुगेदर में कि स्टेट्स की पावर इक्वल नहीं है, कुछ को स्पेशल स्टेटस दिया जाता है, वो सब हम यहाँ देखेंगे, ठीक है। तो अपने कॉन्स्टिट्यूशन से स्टार्ट करते हैं अपन कि पार्टीशन हुआ, बहुत ही पेनफुल और ब्लडी पार्टीशन था, बहुत सारे लोग मारे गए, दोनों साइड मिलाकर करीब 10 लाख से ज्यादा लोग मारे गए। ये ऑफिशियल डेटा है, ऑफिशियल डेटा तो अपन कई उसमें मिसिंग रहती हैं कई सारी चीजें, है ना, ठीक है। तो इंडिपेंडेंस के बाद हमारी जो कंट्री थी बहुत सारी प्रिंसली स्टेट्स थी, है ना, 500 से ज्यादा प्रिंसली स्टेट्स थी जिनको सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मर्ज करके एक आज का जो हम India देख रहे हैं उस रूप में लेकर आए, है ना। उनका टैक्टिक्स बहुत इंपॉर्टेंट थी इसमें, है ना। तो हमारी कंट्री का ये पार्ट बनी। अब हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसने क्या डिक्लेयर किया, India is a union of state, ठीक है। पहले ही आर्टिकल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, India that is Bharat shall be a union of state, मतलब कहीं भी फेडरल वर्ड का यूज नहीं किया गया है, ठीक है। तो हमारे यहाँ भले ही कहीं भी फेडरल वर्ड का यूज नहीं किया हो, लेकिन ये जो इंडियन यूनियन है it is based on the principles of federalism. अब वो सातों फीचर्स हमको यहाँ देखने मिलेंगे। सबसे पहले फीचर पर पहला, दूसरा, तीसरा पढ़ेंगे और इन पर हमारा फोकस बहुत ज्यादा होगा, ठीक है। तो पहले अपन सबसे पहले फीचर पे आ जाते हैं। पहला फीचर क्या था, एक से ज्यादा लेवल ऑफ गवर्नमेंट होना चाहिए, है ना। तो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ओरिजिनली की बात करें, है ना, ओरिजिनली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कैसा सिस्टम था, टू टीयर सिस्टम था गवर्नमेंट का, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट थी, ठीक है, जो पूरे कंट्री को रिप्रेजेंट कर रही थी, और स्टेट गवर्नमेंट्स थी जिनको हम फेडरल यूनिट्स भी कहते हैं, प्रोविंसेस भी कहते हैं, है ना। तो ये ओरिजिनल सिस्टम था। लेकिन बाद में एक थर्ड टीयर ऑफ गवर्नमेंट भी ऐड किया गया जिसमें पंचायत्स और म्युनिसिपैलिटीज आती हैं, ठीक। तो पहला फीचर मिल गया। दूसरा फीचर क्या था, इनका ज्यूरिसडिक्शन अलग-अलग होता है, ठीक है। और तीसरा क्या था, ये ज्यूरिसडिक्शन कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइन होता है। तो ये देखो भाई, ये जो फेडरेशन है यहां पर different tiers enjoy separate jurisdiction, ठीक है। ये ज्यूरिसडिक्शन अलग है और ये डिफाइन कहां है, कॉन्स्टिट्यूशन में। कैसे, constitution clearly provides a three fold distribution of legislative powers. Jurisdiction in the matter of law, मतलब लॉ कौन सा व्यक्ति, कौन सा लेवल ऑफ गवर्नमेंट किस चीज पर लॉ बना सकता है, ठीक है। इस पे हम बात कर रहे हैं कि यहां पर क्या है, डिफरेंट टीयर्स ऑफ गवर्नमेंट की क्या-क्या पावर्स हैं। थ्री फोल्ड सिस्टम एक हमारे यहां पर है in the form of three list. हालांकि ये तीनों लिस्टों में सिर्फ यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की पावर बताई है, लोकल गवर्नमेंट की पावर नहीं बताई है, लेकिन थ्री फोल्ड सिस्टम है, ठीक है। अब ये थ्री फोल्ड सिस्टम में क्या आता है? तीन list, union list, state list and concurrent list, ठीक है। अब ये यूनियन लिस्ट मतलब इसमें ऐसे सब्जेक्ट दिए हुए हैं जिस पर सिर्फ यूनियन गवर्नमेंट लॉ बना सकती है। स्टेट लिस्ट में ऐसे सब्जेक्ट दिए हैं जिस पर सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट लॉ बना सकती है, एंड कॉन्करेंट लिस्ट में ऐसे सब्जेक्ट दिए हैं जिस पर सिर्फ, जिस पर दोनों लेवल ऑफ गवर्नमेंट जो है वो लॉ बना सकते हैं। फिर एक और कैटेगरी आती है, उनका क्या, उन सब्जेक्ट का क्या जो तीनों लिस्ट में नहीं है, क्योंकि जब कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया उस समय बहुत सारी चीजें नहीं थी, बाद में आई, है ना। तो चलो यहीं पर हम देखते हैं, पहले यूनियन लिस्ट से स्टार्ट करते हैं। इसके कुछ सब्जेक्ट हम देखते हैं, सारे नहीं हैं, है ना। यूनियन लिस्ट में बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, यहां पर उसमें से सिर्फ पांच दिए हैं, defence, foreign affairs, banking, communication and currency. ये ऐसी चीजें हैं जिस पर सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट लॉ बना सकती है, स्टेट नहीं। क्यों? क्योंकि इस पर हमको यूनिफॉर्म पॉलिसी चाहिए थी पूरी कंट्री में। अब करेंसी हर एक स्टेट की अलग होती तो मुसीबत हो जाती। पता चला हम घूमने गए जम्मू एंड कश्मीर, अब वहां पर मध्य प्रदेश की करेंसी नहीं चलती, वहां जाके आप पहले एक्सचेंज कराओ, अब उस पर एक्सचेंज रेट दो, India के अंदर ही घूमना मुश्किल हो जाता। तो करेंसी पे यूनिफॉर्म पॉलिसी चाहिए ना, समझे। तो यहां पर हम क्या देख रहे हैं, ये ऐसी चीजें हैं जिस पर यूनिफॉर्म पॉलिसी चाहिए। डिफेंस, बॉर्डर्स पर डिफेंस के लिए अलग अलग स्टेट की अलग अलग पॉलिसी होती ना, इंडिपेंडेंट कंट्रीज ही बन जाती, उसी वही तो नहीं चाह रहे हम, है ना। तो defence, foreign affairs, banking, communication and currency, ये ऐसी चीजें हैं जिस पर सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट लॉ बना सकती है, यूनियन गवर्नमेंट लॉ बना सकती है, क्योंकि इन पर यूनिफॉर्म पॉलिसी चाहिए, इसीलिए इनको यूनियन लिस्ट में रखा गया। और इस पर कौन लॉ बनाएगा? सिर्फ और सिर्फ यूनियन गवर्नमेंट, कोई दूसरी नहीं, ठीक। फिर आते हैं स्टेट गवर्नमेंट पे। स्टेट गवर्नमेंट में कौन से सब्जेक्ट आएंगे जिस पर सिर्फ और सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट लॉ बना सकती है, कोई और नहीं, है ना। क्या आते हैं इसमें? पुलिस, हर एक स्टेट की पुलिस अलग है, trade, communi commerce, agriculture and irrigation. भाई हर जगह की जियोग्राफी अलग है, अब हर जगह की जियोग्राफी अलग है, उसके हिसाब से एग्रीकल्चर की पॉलिसीज अलग अलग होनी चाहिए, यूनिफॉर्म पॉलिसी नहीं चलेगी हर जगह, हर जगह पर, है ना। तो हर जगह की कल्चरल एंड सोशल सिचुएशन अलग है, तो पुलिस को किस तरीके से वर्क करना है वो वहां के लोग देखेंगे। तो ऐसी चीजें जिस पर अलग अलग टाइप की पॉलिसी बननी है हर एक एरिया के हिसाब से, तो उनको रखा गया स्टेट लिस्ट में।
ठीक है, लेकिन कुछ ऐसी चीजें थी जिसमें कहा कि भैया चॉइस होनी चाहिए कि सेंट्रल के फॉलो करना है आपको कि स्टेट के, तो उनको रखा कॉन्करेंट लिस्ट में, है ना। जैसे कि एजुकेशन, हम जानते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के स्कूल्स भी हैं, स्टेट गवर्नमेंट के स्कूल्स भी हैं, है ना, मतलब सीबीएसई बोर्ड भी है और अदर स्टेट बोर्ड्स भी हैं, है ना। Forest, trade unions, marriage, adoption and succession, हर जगह पर ये कुछ जगहों पर इस कुछ पॉलिसीज ऐसी हो सकती हैं इनमें जिस पे यूनिफॉर्म लॉ बनाए, लेकिन कुछ चीजें हर एक में ऐसी हो सकती हैं जिस पर हमको अलग-अलग जगह के हिसाब से पॉलिसी चाहिए, है ना। फॉर एग्जाम्पल फॉरेस्ट, फॉरेस्ट में एक यूनिफॉर्म पॉलिसी तो चाहिए ही, लेकिन हर जगह के लोकल के हिसाब से वहां पर कुछ लॉ चाहिए, तो इनको इसलिए अपन ने इसको काय में रखा है, कॉन्करेंट लिस्ट में। सेंट्रल गवर्नमेंट भी लॉ बना सकती है और स्टेट गवर्नमेंट भी लॉ बना सकती है। लेकिन मान लो इन दोनों में डिस्प्यूट हो गया, फिर क्या? डिस्प्यूट के केस में देखो अब यहां पर हमको दिख रहा है कि India एक होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन है। कैसे कि डिस्प्यूट के केस में सेंट्रल गवर्नमेंट ने या यूनियन गवर्नमेंट ने जो लॉ बनाया है वो माना जाएगा, स्टेट गवर्नमेंट का लॉ नहीं माना जाएगा। ठीक है, तो यहां पर अपन को दिख गया ना कि India एक होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन है। ठीक, और देखते हैं अपन, अब इसी में अपन और देखते हैं कि होल्डिंग टुगेदर कैसे है, क्योंकि हम ये जानते हैं कि एक और लिस्ट अपन पढ़ रहे हैं रेसिडरी सब्जेक्ट की, जो तीनों लिस्ट में नहीं है। ठीक है ना, ऐसे सब्जेक्ट जो ना यूनियन लिस्ट में है, ना स्टेट लिस्ट में है, ना कॉन्करेंट लिस्ट में है। यहां से भी हमें होल्डिंग टुगेदर का पता चलेगा। ऐसे सब्जेक्ट्स जो तीनों लिस्ट में नहीं है उनको हम क्या कहते हैं, रेसिडरी सब्जेक्ट्स कहते हैं। और इन पर लॉ बनाने का राइट किसके पास है, यूनियन गवर्नमेंट के पास। देखो central government tends to be more powerful, यहां दिख रहा है, इससे भी पता चल रहा है होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन है। ठीक है, और देखते हैं भाई, हमने देखा था कि होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन में जो फेडरल यूनिट्स होती हैं उनकी पावर इक्वल नहीं होती ना, यहां वो चीज नजर आएगी। देखो हमने बहुत सारी ऐसी स्टेट्स देखी हैं जहां पर पावर्स इक्वल नहीं है, कुछ का तो स्पेशल स्टेटस भी है। ठीक है, तो होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन के हिसाब से देखा जाए तो देखो असम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश एंड मिजोरम, इनके पास स्पेशल पावर्स हैं under article 371 of the Indian constitution. ठीक है, अब ये स्पेशल पावर्स इनके पास क्यों हैं? क्योंकि इनकी जो सोशल और हिस्टोरिकल सर्कमस्टेंसेस हैं बहुत पेक्यूलियर हैं, बहुत अजीब हैं, है ना, यूनिक हैं। इनके पेक्यूलियर सोशल और हिस्टोरिकल सर्कमस्टेंसेस के कारण इन स्टेट्स को कुछ स्पेशल स्टेटस दिया हुआ है। ठीक है, मतलब कि India में जो भी यूनियन, या इंडियन यूनियन में जो भी स्टेट्स हैं उनकी पावर्स आइडेंटिकल नहीं है।
होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन है, आइडेंटिकल पावर्स नहीं है। अब किन चीजों में आइडेंटिकल नहीं है, जरा इस पर चर्चा करते हैं। ठीक है, किन चीजों पर आइडेंटिकल नहीं है? Land rights, culture and preferential employment and government services. ठीक, लैंड राइट्स जमीन पर, फॉर एग्जाम्पल ऐसी ये जो स्टेट्स हैं ना, जो लोग यहाँ के परमानेंट रेसिडेंट्स नहीं हैं वो इन स्टेट्स में लैंड परचेज नहीं कर सकते या घर परचेज नहीं कर सकते। ठीक है, हो सकता है अब इनमें कुछ रिलैक्सेशन हो, लेकिन अपन जो सीबीएसई की गाइडलाइंस फॉलो करते हैं और बुक्स फॉलो करते हैं उसके हिसाब से क्या है कि स्टेट गवर्नमेंट्स जो हैं, ये जो सॉरी ये जो स्टेट्स हैं, यहाँ पर हमने देखा कि स्पेशल पावर्स हैं लैंड राइट्स के केस में, कल्चर के केस में और preferential employment in government services के केस में। मतलब वहाँ गवर्नमेंट चाहे तो रिजर्वेशन दे सकती है कि हम अपने यहाँ के जो रेसिडेंट्स हैं, मूल निवासी जो हैं, है ना, मूल निवासी प्रमाण पत्र बनता है, तो उसके बेसिस पर मान लो 60%, 70%, 75% सीट्स उनने रिजर्व कर ली कि भैया हमारे यहाँ के लोगों को ही देंगे। ठीक है, वैसे ही कल्चर के बेसिस पर भी देखते हैं और लैंड राइट्स में भी देखते हैं कि वहाँ के लोगों को प्रेफरेंस दिया जाता है, अदर स्टेट के लोग वहाँ लैंड परचेज नहीं कर सकते। ठीक है, स्पेशल पावर्स हैं। ऐसी ही कुछ और स्टेट्स हैं जिनकी स्पेशल पावर्स हैं, यहाँ हम सारी मेंशन नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हमने कुछ ही मेंशन करी, लेकिन कुछ स्टेट्स तो ऐसी हैं जिनके पास पावर ही नहीं है, या ऐसा कह दें कि वो स्टेट्स ही नहीं है, उनको हम क्या कह देते हैं, यूनियन टेरिटरीज। क्यों कहते हैं? बहुत छोटे हैं, उनको स्टेट का दर्जा नहीं दिया जा सकता, है ना। तो कुछ यूनिट्स ऐसी हैं इंडियन यूनियन में जिनके पास बहुत ही कम पावर्स हैं, ये इतनी छोटी हैं कि इनको इंडिपेंडेंट स्टेट का दर्जा नहीं मिल सकता, लेकिन उनका कल्चर यूनिक है, उनकी हिस्ट्री यूनिक है, उनको किसी और के साथ आप मर्ज भी नहीं कर सकते, can not, could not be merged with any other existing state, उनको अलग ही रखना पड़ेगा। याद रखेंगे यूनियन टेरिटरीज क्यों बनी, क्योंकि बहुत छोटी हैं और उनको किसी स्टेट के साथ मर्ज नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? उनका यूनिक कल्चर है, उनकी हिस्ट्री अलग है, है ना, इसीलिए मर्ज भी नहीं कर सकते, इसीलिए उनको क्या कह देते हैं, यूनियन टेरिटरीज। लेकिन इन पर, इन यूनियन टेरिटरीज में लॉ बनाने की जिम्मेदारी, लॉ बनाने का अधिकार किसके पास होता है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास होता है ना। तो कुछ यूनियन टेरिटरीज हम जानते हैं, चंडीगढ़, लक्षद्वीप, ठीक है, दिल्ली, ये सब यूनियन टेरिटरीज हैं। और इन सारी यूनियन टेरिटरीज के पास कोई स्टेट्स वाली पावर नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट इनके लिए लॉ बनाती है। ठीक है, इनके सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है। तो इन सारे प्रोविजन से ये प्रूव हो जाता है कि India एक होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन है। क्वेश्चन बनेगा तो आंसर लिख सकते हैं, कितने सारे मिल गए हमको।
पहला हमें मिल गया कौन सा वाला कि यदि कॉन्करेंट लिस्ट में कॉन्फ्लिक्ट आया तो सेंट्रल गवर्नमेंट का लॉ माना जाएगा। दूसरा मिल गया रेसिडरी सब्जेक्ट वाला कि तीनों लिस्ट में यदि कोई सब्जेक्ट नहीं है उसे हम रेसिडरी कहेंगे और उस पर सेंट्रल गवर्नमेंट लॉ बनाएगी, ठीक है। तीसरा मिल गया स्पेशल पावर्स वाला, असम वगैरह का हमने देखा कि इनके पास स्पेशल पावर्स हैं। चौथा हमने देखा यूनियन टेरिटरीज वाला कि इनके पास बहुत कम पावर्स हैं, ठीक। इन सारे पॉइंट से प्रूव हो जाएगा कि ये होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन है। लेकिन अभी हम वापस आ जाएं जरा अपने फीचर्स पर कि वो सातों फीचर्स मिल रहे हैं कि नहीं, ठीक है। तो हमें अभी तक देखो तीन तो मैंने आपको बताया, चौथा फीचर भी मिल चुका है। पार्टीशन हुआ, पार्टीशन के बाद हमारी यूनियन बनी, इतनी सारी diversity है, उसको पार्टीशन के समय कितना प्रॉब्लम फेस किए, लेकिन उसके बाद भी लोग मिलजुल कर एक साथ रह रहे। तो जो सातवां फीचर पढ़ा था ना हमने, accommodate diversity and protect and promote the unity of the country, वो दोनों भी फीचर हमारे यहाँ मिल गए ना, ठीक है। तो ड्यूअल ऑब्जेक्टिव भी हम अचीव कर चुके हैं, ठीक। दो लेवल ऑफ गवर्नमेंट से ज़्यादा हैं, ज्यूरिसडिक्शन अलग-अलग है, ज्यूरिसडिक्शन कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइंड है। अब चौथे फीचर पे आते हैं कि भैया ये जो, ये जो कॉन्स्टिट्यूशन में ज्यूरिसडिक्शन दिया है इसको आसानी से या कॉन्स्टिट्यूशन को आसानी से चेंज नहीं कर सकते। पावर शेयरिंग अरेंजमेंट जो हैं ये बेसिक हैं स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। कैसे कह रहे हैं, it is not easy to make changes, आसान नहीं है चेंजेस करना। ये जो पावर शेयरिंग अरेंजमेंट्स हैं इनको चेंज करना आसान नहीं है। तो कैसे कह रहे हैं आसान नहीं है, तो कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज कैसे कर सकते हैं जरा उसको देखते हैं। हमारी जो पार्लियामेंट है ये अकेले चेंज नहीं कर सकती है कॉन्स्टिट्यूशन को। पार्लियामेंट मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की बात हो गई, सेंट्रल लेवल की बात हो गई है ना। अकेले चेंज नहीं कर सकती है कॉन्स्टिट्यूशन को। चेंज करने के लिए कंसेंट चाहिए both central and state governments की। तो पहला चीज क्या होता है, पहले तो हमें चाहिए कि यहां पर कंसेंट हो जाए, फिर स्टेट की कंसेंट की बात करेंगे, क्योंकि हमारी पार्लियामेंट में दो हाउसेस हैं, लोकसभा एंड राज्यसभा। लोकसभा में 545 मेंबर्स हैं, 545 मेंबर्स हैं हम जानते हैं। इसमें से 545 में से 543 जो होते हैं वो इलेक्टेड होते हैं, दो को प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है। राज्यसभा में 245 मेंबर्स होते हैं, जिसमें से 233 जो होते हैं वो स्टेट्स, अब एमएलएस जो होते हैं वो इलेक्ट करते हैं, इनडायरेक्टली इलेक्शन होता है राज्यसभा का, और 12 को प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है चार डिफरेंट फील्ड से, ठीक है। तो ये कह रहे हैं पहले तो पार्लियामेंट में कंसेंट चाहिए, मतलब कि कॉन्स्टिट्यूशन में कोई चेंज कब होगा, जब पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस से टू थर्ड मेजॉरिटी से वोट मिल जाए। मतलब कि कोई जो प्रपोजल आता है कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज का, है ना, उसको हम कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल। उसमें यह प्रपोजल होता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में क्या चेंज करना है।
ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल ये पार्लियामेंट में आएगा, लोकसभा में और राज्यसभा में दोनों जगह जाएगा। दोनों जगह से क्या चाहिए? एटलीस्ट, एटलीस्ट कम से कम टू थर्ड मेजॉरिटी चाहिए। ठीक है, यानी कि यहाँ पर अपन ऐसे समझ लो भाई, इसको जरा अपन समझ लेते हैं तरीके से, कैसे, एक मिनट जरा, 245, 245 इंटू टू बाई थ्री, ये टू थर्ड हो जाएगा, एंड 545 इंटू टू बाई थ्री, ये टू थर्ड मेजोरिटी होगी। भाई सिंपल मेजोरिटी क्या होती है? हाफ। यदि यहाँ से हम सिंपल मेजोरिटी निकालें, सिंपल मेजोरिटी यानी 50% से ज्यादा, तो 146 का हाफ, उससे ज्यादा कितना हो जाएगा, सॉरी 245 का कितना हो जाएगा, आधे से ज्यादा 123, ये सिंपल मेजोरिटी हो जाएगी। ठीक है, और 545 का यदि हम निकालें तो 273 है ना, ये सॉरी टू सेवन, हाँ 273, ये सिंपल मेजोरिटी हो जाएगी। यदि इतने मिले वोट्स मतलब ये सिंपल मेजोरिटी है। ठीक है, लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं क्या, स्पेशल मेजोरिटी की। कितना चाहिए? टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए, आधे से काम नहीं चलेगा, 66% चाहिए, है ना। तो इसको डिवाइड कर दो 3 से और मल्टीप्लाई कर दो 2 से। ठीक है, तो हमें मिल जाएगी क्या, स्पेशल मेजोरिटी, जो कॉन्स्टिट्यूशन को, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल को पास करने के लिए चाहिए पार्लियामेंट में, लोकसभा और राज्यसभा में। ठीक है, इसके बाद जब ये लोकसभा और राज्यसभा से हो गया पास, मतलब सेंट्रल लेवल पर कंसेंट आ गई, अब बात आती है स्टेट्स की। तो फिर ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल लोकसभा और राज्यसभा से पास हो गया है, वो जाएगा स्टेट्स के पास, हर एक स्टेट के पास जाएगा। India में 28 स्टेट्स और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं। ठीक है, तो कितनी, कितनी स्टेट्स का सपोर्ट चाहिए? At least half of the states, at least half of the states, यानी कि 28 स्टेट्स हैं तो 14 का तो सपोर्ट चाहिए ही चाहिए, 14 एटलीस्ट हाफ। ठीक है ना। तो यदि पार्लियामेंट से पास होने के बाद इन स्टेट्स ने भी, कम से कम 14 स्टेट्स ने भी उस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट को, बिल को पास कर दिया, तब जाएगा वो प्रेसिडेंट के पास, और प्रेसिडेंट के साइन होने के बाद वो constitutional amendment bill constitutional amendment act बन जाएगा, वो विधेयक कानून बन जाएगा। समझ गए? ये तरीका है कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज लाने का। तो देखो आसान नहीं है। तो हमें चौथा फीचर मिल गया कि भैया कॉन्स्टिट्यूशन में आसानी से चेंज नहीं किया जा सकता। ठीक, पांचवा फीचर क्या था? जुडिशरी वाला। तो हम जानते हैं कि India में जुडिशरी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है in the implementation of the constitutional provisions.
यदि कोई भी दिक्कत आती है हमें कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को फॉलो करवाने में तो हम जुडिशरी को, जुडिशरी के पास जा सकते हैं ना। ठीक है, तो ये वाला फीचर भी मिल रहा है हमारा, पांच वाला फीचर भी मिल रहा है। छठवां फीचर क्या था कि डिस्प्यूट ना हो, इसीलिए फाइनेंशियल सोर्स ऑफ इनकम जो है वो क्लियरली डिफाइंड होना चाहिए। तो हम जानते हैं यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट्स जो हैं उनके पास पावर्स हैं कि वो अपना जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं वो कहाँ से गेन करेंगे, टैक्सेस से। तो स्टेट गवर्नमेंट और यूनियन गवर्नमेंट दोनों टैक्सेस लगा सकते हैं। अभी भी इसका एग्जाम्पल बताऊं आपको, भले ही जीएसटी आ गया है लेकिन इसमें आप देखोगे हर एक स्टेट में पेट्रोल का दाम अलग-अलग है। क्यों अलग है? क्योंकि हर एक स्टेट में जो स्टेट गवर्नमेंट है वो भी पेट्रोल पर टैक्स लेती है, इसीलिए हर एक स्टेट में आप देखते हो कि पेट्रोल का दाम अलग-अलग होता है, एलपीजी सिलेंडर का दाम अलग-अलग होता है। तो जीएसटी आने के बाद भी हम देख रहे हैं कि ये जो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स हैं ये अलग-अलग टैक्स लगाकर सोर्स ऑफ रेवेन्यू अपना या जो अपना रेवेन्यू है वो जनरेट कर सकती हैं। ठीक है, तो छठवां फीचर भी मिल गया कि भैया हाई कोर्ट्स हैं और सुप्रीम कोर्ट्स हैं, ये डिसाइड करने के लिए कि यदि डिस्प्यूट हो गया है सेंट्रल और स्टेट के बीच में तो कौन सही है और क्या होना चाहिए, है ना। और हर एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट का source of revenue clearly defined है। ठीक है, छह फीचर ये मिल गए। और सातवां फीचर मैं पहले ही बता चुका हूं कि भाई हर एक, सॉरी, सातवां फीचर की diversity को भी एकोमोडेट किया है और कंट्री की unity को हमने सेफगार्ड किया है और प्रमोट भी कर रहे हैं, प्रमोट अभी भी करते हैं कि मिलकर रहना है। ठीक है, तो ये सातों फीचर्स हमें यहां पर मिल रहे हैं। लेकिन सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन में लिख देने से ये नहीं होगा कि भैया वो फेडरल बन जाए, जो लिखा है वो प्रैक्टिस भी तो किया जाना चाहिए ना। तो India में federalism प्रैक्टिस कैसे होता है, अब इस पर बात करते हैं। ठीक, तो देखिए अभी एक चीज तो हमें क्लियर हो गई कि federalism प्रैक्टिस करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस तो बहुत जरूरी हैं, डेफिनेटली बहुत जरूरी हैं, लेकिन सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस काफी नहीं हैं। ठीक है, तो ये India में जो federalism सक्सेसफुल हुआ है, ये इसका एक बहुत अच्छा कारण ये जरूर है कि हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस बिल्कुल क्लियर हैं। ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में तो बिल्कुल क्लियर दिया हुआ है कि भैया federalism प्रैक्टिस होना ही है, भले ही फेडरल कंट्री ना लिखा हो, लेकिन जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं उसमें बिल्कुल क्लियरली ये बता दिया गया है कि federalism प्रैक्टिस होना है। सक्सेस का एक कारण ये है, लेकिन सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन में लिख देना काफी नहीं है। रियल सक्सेस जो है federalism की, उसका कारण क्या है हमारे यहाँ? Nature of democratic politics.
हमारी कंट्री में जिस तरीके से पॉलिटिक्स democracy के लिए फॉलो की जा रही है, उसके कारण लोगों में जो आइडियल्स होने चाहिए, कौन-कौन से आइडियल्स होने चाहिए? Federalism, sorry, spirit of federalism, respect for diversity and desire for living together, ये आइडियल्स होने चाहिए ना, ठीक है। तो ये जो आइडियल्स हैं, ये जो आइडियल्स लोगों में होने चाहिए, ये हैं क्यों हैं, इसका कारण क्या है? नेचर ऑफ डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स। इस नेचर ऑफ डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स के कारण हमारे यहाँ लोगों में federalism का स्पिरिट है, diversity के लिए रिस्पेक्ट है और एक साथ रहने की इच्छा है, ठीक है। लेकिन ये आया कैसे, ये नेचर ऑफ डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स क्या रहा, इसके बारे में अब अपन को पढ़ना है। तो यहां पर अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, कुछ मेजर वेज जिसके कारण ये तीनों चीजें हमारे यहाँ के लोगों में आई है। और इसका सबसे पहला एग्जाम्पल क्या था? फॉर्मेशन ऑफ लिंग्विस्टिक स्टेट्स, ठीक है। ये हमारी डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का सबसे पहला टेस्ट था, समझ गए। अब देखिए भाई, यदि हम मैप को देखें तो 1947 से 2019 के मैच बीच के मैप की बात करें ना, तो इसमें हमको ना बहुत सारे चेंजेस नजर आएंगे। क्या चेंजेस नजर आएंगे देखते हैं। देखो बाउंड्रीज चेंज हो गई। ये 1947 का मैप है India का, इसमें आज के जैसी कोई स्टेट्स नजर नहीं आ रही अपन को। ना हमें कहीं राजस्थान दिख रहा है, ना कहीं हमें महाराष्ट्र दिख रहा है, ना कहीं मध्य प्रदेश दिख रहा है, ना तेलंगाना दिख रहा है, ना आंध्र प्रदेश दिख रहा है, ना तमिलनाडु दिख रहा है। कोई भी ऐसी स्टेट्स नजर नहीं आ रही 1947 के इस मैप में। लेकिन अब देखिए भाई, इतनी सारी स्टेट्स का फॉर्मेशन हो चुका है। आंध्रा अलग है, तेलंगाना अलग है, तमिलनाडु अलग है, केरला अलग, कर्नाटका अलग, बहुत सारे अलग अलग स्टेट्स हमको नजर आ रहे हैं। रीऑर्गेनाइज किया गया इन सारी स्टेट्स को, ठीक है। कैसे रीऑर्गेनाइज किया गया है भाई? बाउंड्रीज इनकी चेंज की गई हैं, है ना। बहुत सारी स्टेट्स की जो पुरानी स्टेट्स थी India में, उनकी बाउंड्रीज चेंज की गई हैं और नई स्टेट्स का फॉर्मेशन किया गया है। अब क्वेश्चन ये आता है कि ऐसा क्यों किया गया? ऐसा इसलिए किया गया ताकि एक लैंग्वेज बोलने वाले लोग एक ही स्टेट में रहें, है ना। This was done to ensure that people who spoke the same language lived in the same state. ठीक, हालांकि शुरुआत में बहुत सारे लोगों ने इस चीज को क्रिटिसाइज किया है ना। ये जो है ना, ये जो स्टेट्स हैं जब लैंग्वेज के बेसिस पर क्रिएट किया। अच्छा, एक चीज याद रखिएगा, लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ लैंग्वेज के बेसिस पर स्टेट्स बनाई गई India में। लैंग्वेज के अलावा हमारे यहाँ कल्चर, एथनिसिटी एंड जियोग्राफी के बेसिस पर भी स्टेट्स बनाई गई हैं, जैसे कि नागालैंड, उत्तराखंड, झारखंड, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, है ना। ये सारी ऐसी स्टेट्स हैं जो लैंग्वेज के बेसिस पर नहीं, बल्कि कल्चर, एथनिसिटी और जियोग्राफी के बेसिस पर बनाई गई हैं, ठीक है। लेकिन जब ये स्टेट्स बनाई जा रही थी लैंग्वेज के बेसिस पर, तो बहुत सारे लोगों ने इसको क्रिटिसाइज किया, बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चंस किए और हमारे लीडर्स भी डर रहे थे कि यार लैंग्वेज के बेसिस पर स्टेट्स बनाई जानी चाहिए कि नहीं। डर ये था कि ऐसा ना हो कि कंट्री कहीं इससे डिवाइड हो जाए, ठीक है। इसीलिए जो फॉर्मेशन हो रहा था स्टेट्स का लैंग्वेज के बेसिस पर, तो बहुत सारे लोगों ने इसको रेजिस्ट किया, बहुत सारे लोग क्वेश्चन कर रहे थे कि कहीं कंट्री डिवाइड ना हो जाए। लेकिन हमारा एक्सपीरियंस ऐसा शो नहीं करता। हमारा एक्सपीरियंस क्या शो करता है कि लिंग्विस्टिक स्टेट्स का फॉर्मेशन जो था उससे हमारी कंट्री और ज़्यादा यूनाइटेड हो गई है। क्यों? क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन आसान हो गया ना भाई। एक स्टेट में एक ही लैंग्वेज बोलने वाले लोग रहते हैं तो वहां पर उसी तरीके के ऑफिसर्स को अपॉइंट किया जाता है, तो उससे एडमिनिस्ट्रेशन और अच्छा हो जाता है, है ना। तो सबसे पहला एक्सपेरिमेंट हमारे डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का क्या था? कोशिश की ना हमारे नेताओं ने कि भैया लैंग्वेज के बेसिस पर स्टेट बनाते हैं। डर रहे थे ऐसा ना हो कि ये कंट्री डिवाइड हो जाए। लैंग्वेज मान लो तमिलनाडु बना दी हमने तमिल लैंग्वेज के बेसिस पर, पंजाब बना दिया पंजाबी लैंग्वेज के बेसिस पर, गुजरात बना दिया गुजराती लैंग्वेज के बेसिस पर। ऐसा ना हो कि ये अपनी इंडिपेंडेंस के लिए लड़ने लगे, लोग डिवाइड हो जाएं, उनमें unity की फीलिंग खत्म हो जाए। समझ गए? तो ये चीज़ से हमारे लीडर्स को डर भी लग रहा था, लेकिन फिर भी इन्होंने किया ना, क्योंकि democracy के लिए वो ज़रूरी था। और उसका रिजल्ट क्या निकला? कंट्री और ज़्यादा यूनाइटेड हो गई, क्योंकि इससे एडमिनिस्ट्रेशन इजी हो गया। ठीक, दूसरा नेचर ऑफ डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स देखो, लैंग्वेज पॉलिसी। ठीक है, लैंग्वेज पॉलिसी में India की जो लैंग्वेज पॉलिसी है ना, ये बहुत ही अच्छी पॉलिसी है। श्रीलंका जैसा नहीं है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कोई नेशनल लैंग्वेज है ही नहीं। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है did not give the status of national language to any one language. किसी को नेशनल लैंग्वेज नहीं बोला। हमने क्या बोला? ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं। India की दो ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, एक हिंदी और एक इंग्लिश। सेंट्रल लेवल पर ये है, ठीक है। लेकिन हिंदी तो India में सिर्फ 40% लोग ही बोलते हैं, बाकी के लोग तो हिंदी बोलते ही नहीं है, अदर लैंग्वेजेस बोलते हैं। ज़रा देखते हैं भाई, देखो इतनी सारी लैंग्वेजेस हैं और इतनी सारी लैंग्वेजेस बोलने वाले लोग हैं। इसमें यदि हम हिंदी की बात करें तो अब थोड़ा सा परसेंटेज बढ़ गया है, 43% के आसपास लोग जो हैं वो हिंदी बोलते हैं, ठीक है। लेकिन हम ये देखते हैं भाई कि यहाँ पर हिंदी के अलावा और भी बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं।
तो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है ना, वो हिंदी के अलावा 21 अदर लैंग्वेजेस को रिकॉग्नाइज करता है as scheduled languages. Scheduled languages क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के एट्थ शेड्यूल में दी गई हैं। ठीक है, ऐसा क्यों किया गया? ताकि इनको प्रोटेक्ट किया जा सके, इनको सेफगार्ड प्रोवाइड किया जा सके इन लैंग्वेजेस को। मतलब कि ये 21 इंडियन लैंग्वेजेस हैं, हिंदी के अलावा 21 है ना, मतलब एट्थ शेड्यूल में कितनी लैंग्वेजेस हैं? टोटल 22 लैंग्वेजेस हैं। इनमें कोई फॉरेन लैंग्वेज नहीं है, इंग्लिश नहीं आएगी इसमें, इंग्लिश एक फॉरेन लैंग्वेज है। India में फॉरेन लैंग्वेजेस भी हैं, है ना, इंग्लिश हम बोलते हैं, ऑफिशियल लैंग्वेज है इंग्लिश, लेकिन वो शेड्यूल लैंग्वेज नहीं है। 21 22 शेड्यूल लैंग्वेजेस हैं इंक्लूडिंग हिंदी, और हिंदी के अलावा 21। ठीक है, इसका मतलब ये है कि India में यदि कोई भी व्यक्ति एक एग्जाम दे रहा है, गवर्नमेंट एग्जाम दे रहा है, कोई सा सरकारी नौकरी के लिए कोई एग्जाम दे रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट का खासतौर से, तो वह इन 22 लैंग्वेजेस में से किसी भी एक लैंग्वेज में एग्जाम देने के लिए प्रेफरेंस भर सकता है। ठीक, अब देखो एक पॉलिसी ये हो गई कि नेशनल लैंग्वेज नहीं होगी, कोई ऑफिशियल लैंग्वेजेस होगी, दो ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं। लेकिन हमारे यहाँ बहुत सारी स्टेट्स हैं ना जहाँ ना हिंदी बोली जाती है ना इंग्लिश बोली जाती है, लोगों को दोनों ही नहीं आती, तब क्या करें भाई? तो एक पॉलिसी और देखो कि हर एक स्टेट की खुद की ऑफिशियल पॉलिसी भी है। States to have their own official language, हर एक का खुद का ऑफिशियल लैंग्वेज है। जैसे कि तमिलनाडु में तमिल, गुजरात में गुजराती, पंजाब में पंजाबी, बंगाल में बंगाली, हर एक स्टेट की, यानी कि हर जगह देखो हर एक स्टेट में तीन ऑफिशियल लैंग्वेजेस हो सकती हैं। ठीक है, कंपलसरी नहीं कि तीन होंगी। फॉर एग्जाम्पल मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में दो ही होंगी, हिंदी और इंग्लिश, और जनरली हिंदी में काम होता है। ठीक है, लेकिन हर एक स्टेट के पास ये राइट है कि वो अपने यहाँ की किसी एक रीजनल लैंग्वेज को अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज बना सकते हैं, और उन स्टेट्स में जो वहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज, जो लोकल लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया है, जनरली उसी लैंग्वेज में वहाँ पर काम होता है। ठीक, दो पॉलिसी दिख गई लैंग्वेज में। तीसरी पॉलिसी देखते हैं अपन कि भाई इंग्लिश जिसका ऑफिशियल लैंग्वेज की तरह यूज होना बंद हो जाना था 1965 में, ये हो जाना था बंद, ठीक है, और सिर्फ हिंदी रह जाती ऑफिशियल लैंग्वेज नेशनल लेवल पे। लेकिन हमारे यहाँ जो नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स थी, यहाँ पर इन्होंने ये डिमांड करी कि इंग्लिश को कंटिन्यू किया जाए एज ऑफिशियल लैंग्वेज। क्यों? क्योंकि भाई इनको हिंदी नहीं आती, लेकिन ब्रिटिशर्स ने ज़बरदस्ती इंग्लिश सब जगह इम्पोज कर दी थी, या ऐसा कहें ब्रिटिश रूल को, ब्रिटिश रूल में सर्वाइव करने के लिए लोगों ने इंग्लिश तो सीख ली थी। ठीक है, तो इसीलिए 1965 में जब हिंदी का, सॉरी इंग्लिश का यूज एज ऑफिशियल लैंग्वेज बंद होना था, तो बहुत सारे लोगों ने इसको अपोज किया, खासतौर से तमिलनाडु में तो इसके लिए वायलेंट मूवमेंट भी हुआ।
तो यहाँ पर हमारी गवर्नमेंट ने देखो कितना अच्छा डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स है, इनने कहा कि ठीक है भाई हम इंग्लिश को कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का नेचर नजर आ रहा है हमें यहाँ पर, है ना। तो इंग्लिश को कंटिन्यू किया गया। गवर्नमेंट ने कैसे रिस्पॉन्ड किया? To agree to continue the use of English along Hindi for official purpose. हालाँकि कुछ लोगों ने इसको क्रिटिसाइज किया क्योंकि वो क्या बोल रहे थे, ये उन लोगों को फेवर कर रहे हैं गवर्नमेंट जो इंग्लिश स्पीकिंग एलिट्स हैं साउथ India में। एलिट्स मतलब जो रिच लोग हैं वो, है ना। लेकिन याद रखिएगा अभी भी हमारी ऑफिशियल पॉलिसी क्या है, हमारी लैंग्वेजेस ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं हिंदी और इंग्लिश। इसके अलावा हर एक स्टेट के पास ये राइट है कि वो अपनी एक रीजनल लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज बना सकते हैं, लेकिन हमारी ऑफिशियल पॉलिसी अभी भी है प्रमोशन ऑफ हिंदी। ठीक है, ये ऑफिशियल पॉलिसी है प्रमोशन ऑफ हिंदी, लेकिन याद रखना प्रमोशन कह रहे हैं, इंपोजिशन नहीं कह रहे हैं। मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट किसी भी स्टेट पर या किसी भी व्यक्ति पर हिंदी बोलने का दबाव नहीं बना सकती है। हिंदी बोलने के लिए मोटिवेट कर सकती है इंसेंटिव्स देकर कि भैया हिंदी में काम करो या हिंदी में बात करो, लेकिन किसी को इम्पोज नहीं कर सकती है। ठीक है, तो central government can not impose Hindi on states and people जो दूसरी लैंग्वेजेस बोलते हैं। ठीक है, तो ऑफिस देखो कितनी अच्छी पॉलिसी है, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स है ना यहाँ पर कि सबका ध्यान रख रहे हैं, श्रीलंका जैसा नहीं किया हमारे यहाँ पर, है ना। तीसरा तरीका डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का, तीसरा वे देखो आप, creation sorry change in the central state relations. ठीक है, यहाँ पर याद रखिएगा कि federalism जो होता है ना और ज्यादा स्ट्रेंथन कैसे होता है, इसके बारे में अपन को देखना है कि सेंट्रल स्टेट रिलेशन का इसमें क्या रोल है, खासतौर से इसमें पॉलिटिकल पार्टीज और लीडर्स का। जो रूलिंग पार्टी है और लीडर्स हैं, यदि ये सही तरीके से रिस्पॉन्ड करें तो federalism अच्छा होगा, है ना। इनका जो रिस्पॉन्स होता है, है ना, ये जो अरेंजमेंट्स हैं इनके लिए डिपेंड करता है कि ये जो पावर शेयरिंग के अरेंजमेंट्स हैं इनको ये कैसे रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। ठीक है, यदि इनका रिस्पॉन्स पॉजिटिव है तो पावर शेयरिंग पॉजिटिव होगी और जो federalism है वो और ज्यादा स्ट्रेंथन होगा। लेकिन देखो अब यहां पर हमको हिस्ट्री देखनी है। जब इंडिपेंडेंस मिली और इंडिपेंडेंस के बाद हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इंप्लीमेंट हुआ, उस समय जो रूलर्स थे या रूलिंग पार्टी थी, हम देखते हैं कांग्रेस का ही रूल था सेंट्रल में भी और स्टेट में भी। हम पार्टीज का नाम जनरली लेते नहीं है, लेकिन हम जानते हैं कि सेंट्रल लेवल और स्टेट लेवल दोनों जगह जनरली कांग्रेस का रूल होता था।
इसके कारण जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो अपनी पावर्स का सही से यूज नहीं कर पाती थी, क्योंकि उनको सेंट्रल लेवल पर जो उनकी लीडरशिप है उनकी बात सुननी होती थी। मान लो कई बार ऐसा भी होता था कि लोकल लेवल पर या स्टेट लेवल पर किसी दूसरी पार्टी की गवर्नमेंट हो जाती है, तो ऐसे केस में सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी पावर्स का, कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स का मिसयूज करते थे स्टेट लेवल पर उस गवर्नमेंट को हटाने के लिए और वह अपनी खुद की पार्टी की गवर्नमेंट एस्टेब्लिश करने के लिए। प्रेसिडेंट्स रूल लगा दिया या कुछ भी, है ना। लेकिन ये सारी चीज़ें चेंज हो गई 1990 के बाद, क्योंकि 1990 के बाद कोलिजन गवर्नमेंट का दौर आया। चलो इसको समझ लेते हैं भाई ज़रा अच्छे से, है ना। तो बहुत लंबे समय तक हमने कहा कि दोनों लेवल पर, सेंट्रल और स्टेट लेवल पर एक ही पार्टी रूल करती थी, ठीक। इसका नुकसान क्या होता था, जो स्टेट गवर्नमेंट हैं वो अपनी पावर्स और अपने rights as autonomous federal units exercise नहीं कर पाते थे, ठीक है। और कई बार ऐसा होता था कि जो रूलिंग पार्टी है स्टेट लेवल पर यदि वो डिफरेंट है तो सेंटर अपनी पावर को, कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स को मिसयूज करके ये जो स्टेट पर डिफरेंट पार्टी की गवर्नमेंट आई है उसको हटाने की कोशिश करते थे, ठीक है। और इसके कारण सेंट्रल गवर्नमेंट मिसयूज कर रही ना पावर्स का, किस लिए कर रही है, ताकि वो जो राइवल पार्टीज जो स्टेट गवर्नमेंट्स को कंट्रोल कर रही हैं, स्टेट गवर्नमेंट में हैं, उनको डिसमिस कर सकें और वहां पर अपनी गवर्नमेंट स्टैब्लिश कर सकें। ऐसे में federalism का स्प्रेड जो है वो गड़बड़ हो रहा है, ठीक। लेकिन ये सब कब चेंज हो गया, 1990 से, है ना। क्या आया चेंज, क्या आया, कोलिजन गवर्नमेंट्स का दौर आया। देखो अब इन दो कार्टून्स के थ्रू हम इसको अच्छे से समझ सकते हैं। एक कार्टून हम अभी देख रहे थे, ये ये इंदिरा गांधी जी के समय का कार्टून है। सेंट्रल लेवल पर इंदिरा गांधी जी की पार्टी रूल कर रही है और मैक्सिमम स्टेट्स में भी कांग्रेस की गवर्नमेंट थी। तो जो कुछ स्टेट्स ऐसी थी जहां कांग्रेस की गवर्नमेंट नहीं है, उनके पास कुछ पावर ही नहीं है। सारी अदर स्टेट्स जो है ना, जैसे केरला है, मद्रास है, बंगाल है, ये जहां पर उनकी गवर्नमेंट नहीं है ना, वहां के लोगों के पास कुछ पावर ही नहीं है। उनको भिखारियों की तरह दिखाया गया यहाँ पर कटोरा लिए हुए, पावर ऑफ द स्टेट्स कैसे दिखाया गया है, सेंट्रल गवर्नमेंट को पावरफुल दिखाया है। Federalism प्रैक्टिस ठीक से नहीं हो रहा है, है ना। और इसमें हमें दिख रहे हैं ये हमारे प्रिय नेता माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी, है ना। ये देखो इतनी सारी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ मिलकर इनको कोलिजन गवर्नमेंट फॉर्म करनी पड़ी। अब इसको कुर्सी में सारी पार्टी लगा दी, मतलब इनमें से एक भी हटा तो गवर्नमेंट गई, है ना। तो ये कोलिजन जो है ना, ये आग है, ये सब बॉम्ब है, जरा सी आग इधर लगी कुर्सी चली जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर 1990 से 1990 के बाद से हम देखते हैं चेंज आता है। इस पीरियड में जो रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज हैं इनका राइज हो रहा है, इनकी पावर बढ़ रही है, क्योंकि कोई भी major political party majority gain नहीं कर पा रही। लोकसभा में मेजॉरिटी चाहिए ना, लोकसभा में जिसके पास मेजॉरिटी होती है वो गवर्नमेंट फॉर्म करता है। तो कोई भी सिंगल पार्टी को क्लियर मेजॉरिटी नहीं मिल रही है, जिसके कारण अलायंस फॉर्म करने पड़ रहे हैं मेजर पॉलिटिकल पार्टीज को, ठीक है। इसके कारण क्या हुआ, एक नया कल्चर राइज हो रहा है पावर शेयरिंग का, और उसके कारण जो स्टेट्स की ऑटोनॉमी थी अब वो उनको मिल रही है, उसको रिस्पेक्ट मिल रही है, ठीक है। तो 1990 के बाद से ये सारे चेंजेस, इसमें जुडिशरी का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। जुडिशरी ने भी कई सारे ऐसे डिसीजंस दिए सुप्रीम कोर्ट ने, जिसके कारण सेंट्रल गवर्नमेंट अब कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स का मिसयूज नहीं कर सकती, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट्स को आर्बिट्री मैनर में डिसमिस नहीं कर सकती। पहले इसका मिसयूज होता था, ठीक है, लेकिन अब क्या हुआ है, ये जो फेडरल पावर शेयरिंग है ये ज्यादा इफेक्टिव हो गई है, जो, जो आ, आ, किसके कंपैरिजन में, 1990s के पहले जो सिचुएशन थी उसके कंपैरिजन में, ठीक है भाई। तो ये तीन चीजों से हमें समझ में आता है कि कैसा नेचर है हमारे यहाँ डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का और कैसे India में federalism प्रैक्टिस किया जाता है, है ना। तो दो अलग क्वेश्चन आते हैं, what makes India a federal country, उसका आंसर अलग होगा, उसमें हमें वो सातों फीचर्स बताने पड़ेंगे, and how federalism is practice in India, उसमें हम ये तीनों डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स के एग्जाम्पल्स अपन इसमें देते हैं, ठीक है। तो देखो federalism तो है, लेकिन India में दो टीयर ऑफ गवर्नमेंट से काम नहीं चलेगा, थर्ड टीयर भी चाहिए क्योंकि India बहुत बड़ी कंट्री है। तो यहाँ से हम आ जाते हैं अपने टॉपिक पर, डिसेंट्रलाइजेशन, ठीक है। डिसेंट्रलाइजेशन क्या होता है, इसकी जरूरत क्यों है, इस पर हम बात करते हैं, है ना। तो अभी तक हमने ये देखा कि भैया जो फेडरल कंट्री होती है या फेडरल गवर्नमेंट होती है, इसमें दो या दो से ज्यादा टीयर ऑफ गवर्नमेंट होते हैं, लेकिन हमने तो अभी तक सिर्फ टू टीयर्स ऑफ गवर्नमेंट की बात ही करी हमारी कंट्री में। लेकिन इतनी बड़ी कंट्री है India कि सिर्फ दो लेवल ऑफ गवर्नमेंट से नहीं चलेगी, हमें एक थर्ड लेवल की जरूरत है। तो इसके पीछे सोच क्या है, कारण क्या है, पहले हम रैशनल देखते हैं कि क्या रैशनल है, क्या कारण है जिसके कारण हम थर्ड लेवल ऑफ गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं। तो इसमें हम देखते हैं कि India की कुछ ऐसी स्टेट्स हैं जो यूरोप की इंडिपेंडेंट कंट्रीज जितनी बड़ी हैं, लार्ज, लार्ज, बहुत ही लार्ज। फॉर एग्जाम्पल हम देखो बात कर रहे हैं एरिया की भी और पॉपुलेशन की भी। पहले हम यहां कंपेयर कर लेते हैं पॉपुलेशन को कि उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन देखा जाए तो रशिया से ज्यादा है, महाराष्ट्र जो है वो लगभग जर्मनी के बराबर है। पॉपुलेशन की मैं बता देता हूं भाई आपको, यदि आप रशिया की पॉपुलेशन पता करेंगे तो लगभग 14 करोड़ के आसपास रशिया की पॉपुलेशन है, ठीक है। और उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन पता करोगे तो 20 करोड़ के आसपास उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन है। रशिया वर्ल्ड की सबसे बड़ी कंट्री है एरिया वाइज, और उत्तर प्रदेश India की एक स्टेट है, लेकिन उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन रशिया से ज़्यादा है। महाराष्ट्र एरिया में और पॉपुलेशन में लगभग जर्मनी के बराबर है, ठीक है। ऊपर से diversity बहुत ज़्यादा है, इंटरनल diversity है, हर एक स्टेट में आप देखो बहुत ज़्यादा diversity, उत्तर प्रदेश में तो बहुत ज़्यादा diversity आपको देखने मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर हमें पावर शेयरिंग चाहिए within these states, within state और पावर शेयरिंग की हमको रिक्वायरमेंट है। So this is the rationale behind power sharing और डिसेंट्रलाइजेशन कि कंट्रीज बड़ी हैं, कितनी बड़ी हैं उसका एग्जाम्पल ले लिया हमने, ठीक है। तो India में इसीलिए हमको थर्ड लेवल ऑफ गवर्नमेंट की जरूरत है, ठीक, क्लियर है। इसीलिए हमने क्या देखा, third tier of government introduce किया गया। कौन सा third tier of government introduce किया? Municipality and municipal corporations at the urban, uh, urban areas, in the urban areas and panchayat in the rural areas. तो federalism, सॉरी, डिसेंट्रलाइजेशन क्या होता है? डिसेंट्रलाइजेशन मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट से पावर लेना और लोकल गवर्नमेंट को देना, ठीक है। तो when power is taken away from central and state government and given to local government, it is called decentralization. Decentralization की डेफिनेशन पता चल गई और डिसेंट्रलाइजेशन क्यों करना है इसका कारण पता चल गया, ठीक है। दूसरा आते हैं बेसिक आइडिया बिहाइंड डिसेंट्रलाइजेशन। क्या बेसिक आइडिया है डिसेंट्रलाइजेशन के पीछे, इस पर चर्चा करते हैं अब जरा। The basic idea behind decentralization is कि भैया कई सारी ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं या इश्यूज होते हैं जिनको लोकल लेवल पर ही सबसे अच्छे तरीके से सेटल किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि यहां लोगों को बेटर नॉलेज होता है उनकी प्रॉब्लम्स का कि उस लोकेलिटी की क्या प्रॉब्लम है।
अब मध्य प्रदेश में किसी छोटे से गाँव में कोई प्रॉब्लम है, मुख्यमंत्री सॉरी प्रधानमंत्री को कैसे पता होगा कि उस गाँव की क्या समस्या है? वो तो जब मिलेगा, बात करेगा, तब पता चलेगा। लेकिन वहाँ के लोगों को मालूम है कि उनकी लोकेलिटी की क्या समस्या है, है ना? तो यहाँ पर लोकल लोग उसको बेहतर तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। उनको ये भी मालूम होता है कि कहाँ पैसा खर्चा किया जाना चाहिए, better idea where to spend money and how to manage things more efficiently. ठीक है, तो एक बेसिक आइडिया तो हमको ये मिल गया कि भाई लोकल लेवल पर प्रॉब्लम्स को ज़्यादा अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं क्योंकि वहाँ के लोगों को बेहतर नॉलेज होता है प्रॉब्लम्स का, वहाँ के लोगों को बेहतर नॉलेज होता है कि कहाँ पैसा खर्च करना है इसका, और उनको बेहतर नॉलेज होता है कि कैसे चीज़ों को ज़्यादा एफिशिएंटली मैनेज करना है इसका। ठीक, दूसरा डिसेंट्रलाइजेशन के पीछे बेसिक आइडिया क्या होता है कि डायरेक्टली पार्टिसिपेट कर सकते हैं लोग इसमें डिसीजन मेकिंग में। ठीक है, possible for the people to directly participate in decision making. ठीक है, ये तो बेसिक आइडिया है ना democracy का। ठीक है, यही तो बेसिक आइडिया है democracy का कि भैया डिसेंट्रलाइजेशन सॉरी democracy में कि लोग डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट कर सकें, है ना। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो है डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स हैं या इसकी जो हैबिट है democracy में पार्टिसिपेशन की जो हैबिट है वो इससे अपन को मिल जाएगी। और तीसरी चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट होती है, सेल्फ गवर्नमेंट, है ना। तो लोकल गवर्नमेंट जो है ना, this is the best way, याद रखना, local government is the best way to realize one of the most important principle of democracy, and that is self government at the local level. ये कैसे पॉसिबल है? डिसेंट्रलाइजेशन के थ्रू ही पॉसिबल है, इसीलिए हमको डिसेंट्रलाइजेशन की जरूरत है। ठीक है, तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में तो ये रिकॉग्नाइज किया गया था कि डिसेंट्रलाइजेशन करना ही होगा। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भले ही पावर सेंट्रल और स्टेट के बीच में डिवाइड की गई हो, लेकिन शुरुआत से ही municipality, municipal corporations and panchayats के बारे में दिया हुआ था, है ना। तो नीड फॉर द डिसेंट्रलाइजेशन हमेशा से रिकॉग्नाइज की गई है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, और इसीलिए कई सारे अटेम्प्ट्स भी किए गए कि पावर जो है वो विलेज और टाउन्स के लेवल पर ट्रांसफर की जाए। ठीक है, तो panchayats in villages, municipalities in urban areas, ये हमेशा से स्टेट्स में थी, ऐसा नहीं है कि ये हमारे यहाँ थी नहीं, पंचायतें, म्युनिसिपैलिटी, म्युनिसिपल कॉरपोरेशंस ये हमेशा से India की हर एक स्टेट में रही हैं, लेकिन इनके पास पावर नहीं थी। क्या नहीं था इनके पास? पावर नहीं थी। They were directly under the control of state governments. एक चीज, ठीक है, किसके कंट्रोल में है? स्टेट गवर्नमेंट के कंट्रोल में है। दूसरी समस्या क्या थी इसमें? इलेक्शंस रेगुलरली नहीं हो रहे थे इन, इनके लिए, ठीक है, डायरेक्टली स्टेट गवर्नमेंट के कंट्रोल में है और रेगुलर इलेक्शंस नहीं हो रहे हैं। तीसरी चीज क्या, खुद की कोई पावर्स नहीं है और कोई रिसोर्सेस नहीं है। ये तीन समस्याएँ थी। मतलब कि डिसेंट्रलाइजेशन इफेक्टिव टर्म्स में नहीं था, बहुत कम डिसेंट्रलाइजेशन था India में, सिर्फ नाम के लिए, दिखाने के लिए कि पंचायतें हैं, म्युनिसिपैलिटीज हैं। पावर ही नहीं है, रिसोर्सेज ही नहीं है, रेगुलर इलेक्शंस नहीं हो रहे, स्टेट गवर्नमेंट जो बोल रही है वो करना पड़ रहा है, तो डिसेंट्रलाइजेशन तो है ही नहीं। तो ये डिसेंट्रलाइजेशन कब हुआ? बहुत समय लग गया। 1950 में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इंप्लीमेंट हो गया था, लेकिन डिसेंट्रलाइजेशन फाइनली कब हो पाया? 92 में, 42 इयर्स के बाद। वो भी एक मेजर स्टेप लिया गया है ना। अभी भी पूरे तरीके से डिसेंट्रलाइजेशन नहीं है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया गया और जो थर्ड टियर ऑफ democracy है उसको पावरफुल एंड इफेक्टिव बनाया गया। ऐसा नहीं है कि ये थर्ड टियर बनाया गया, थर्ड टियर ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड था, पंचायतें थीं, म्युनिसिपैलिटीज थीं, लेकिन उनके पास पावर नहीं थी और वो इफेक्टिव नहीं थी। तो 1992 में जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुए, है ना, seventy third, seventy third and seventy fourth constitutional amendment act, ठीक है, इनके थ्रू लोकल गवर्नमेंट्स को पावरफुल बनाया गया। अब क्वेश्चन क्या आता है, क्या चेंजेस किए गए भाई इसमें, क्या कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया जिससे कि ये जो लोकल गवर्नमेंट है ये और ज्यादा पावरफुल हुई? तो सबसे पहला चेंज कि रेगुलर इलेक्शंस होंगे, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में क्लियरली ये मैंडेटरी कर दिया गया कि रेगुलर इलेक्शंस कंडक्ट किए जाएँगे लोकल गवर्नमेंट्स के लिए। ये पहला चेंज हो गया, ठीक। दूसरा चेंज किसके लिए है? Schedule caste, schedule tribe and backward classes के लिए। इन तीनों के लिए क्या किया गया, सारी जो इलेक्शन के लिए जो सीट्स हैं यहाँ पर उनमें भी रिजर्वेशन दिया गया, और जो उन, उन, अ, इंस्टीट्यूशंस में एग्जीक्यूटिव हेड होंगे, जैसे ग्राम पंचायत में सरपंच हेड होता है, म्युनिसिपैलिटी में चेयरमैन होता है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में मेयर होता है, तो यहाँ पर ये जो एग्जीक्यूटिव हेड्स हैं इनके लिए भी रिजर्वेशन दिया गया। अब ये रिजर्वेशन हर एक स्टेट में एक जैसा नहीं है, अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग है, ठीक है। क्योंकि अभी भी हम ये कह रहे हैं कि भले ही डायरेक्टली पूरा का पूरा कंट्रोल ना हो स्टेट गवर्नमेंट का, लेकिन अभी भी स्टेट्स की ही जिम्मेदारी है कि उनको अपनी पावर्स ट्रांसफर करनी है लोकल गवर्नमेंट्स को, ठीक है। तो रिजर्वेशन दिया गया, सीट्स रिजर्व की गई, किसके लिए की गई seats reserve? Schedule caste, schedule tribe and backward classes के लिए। कहां सीट्स रिजर्व की गई हैं? इलेक्टेड बॉडीज में भी और एग्जीक्यूटिव हेड्स में भी, ठीक है। तो ये रिजर्वेशन हो गया भाई, ठीक, दो पॉइंट हो गए। अब हम तीसरे पॉइंट पे आ जाते हैं। तीसरा पॉइंट क्या है भाई? वन थर्ड सीट्स रिजर्व की गई हैं किसके लिए? विमेन के लिए, है ना। यानी कि म्युनिसिपैलिटीज, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन एंड ग्राम पंचायत के इलेक्शंस में वन थर्ड पोजीशंस जो हैं, positions are reserved for women. यानी इसमें भी इलेक्शन में जो सीट्स हैं उसमें भी, और जो एग्जीक्यूटिव हेड्स बनेंगे या जो भी अदर सीट, जो भी अदर पोजीशंस होती हैं, उन सब में वन थर्ड सीट्स किसके लिए रिजर्व कर दी गई हैं? विमेन के लिए। तीन पॉइंट हो गए भाई, ठीक है। चौथा पॉइंट क्या चेंज आया? अब ये इलेक्शन कंडक्ट करवाना इनके लिए बहुत बड़ी टास्क है। अकेला जो सेंट्रल लेवल पर स्टेट इलेक्शन कमीशन है वो नहीं करा सकता था, इसीलिए एक इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन बनाया गया, स्टेट इलेक्शन कमीशन। और ये स्टेट इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि वो पंचायत एंड म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस के लिए इलेक्शंस, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस एंड म्युनिसिपैलिटीज के लिए इलेक्शंस कंडक्ट करवाए। चार चेंज हो गए। पांचवा चेंज, ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, किसकी? स्टेट गवर्नमेंट की। इनको ये कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू प्रिस्क्राइब किया गया, बोला गया कि they have to share some power and revenue, ठीक है, some power and revenue with local government bodies, ठीक है। लेकिन इस सब में समस्या क्या है? हर जगह, हर एक शेयर में, हर एक स्टेट में नेचर ऑफ शेयरिंग वेरी करता है, क्योंकि अभी भी ये किसकी जिम्मेदारी है? स्टेट गवर्नमेंट की। तो किसी स्टेट गवर्नमेंट ने इनके साथ ज्यादा पावर शेयर की है, किसी ने कम पावर शेयर की है। क्लियर है ये चीज, ठीक है। तो ये चेंजेस हुए हैं जिससे कि India में थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट और ज़्यादा पावरफुल और एफिशिएंट बना है, ठीक है। अब ज़रा इस थर्ड टियर के बारे में जानकारी लेते हैं, यानी कि म्युनिसिपैलिटी, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन एंड ग्राम पंचायत। तो सबसे पहले हम पंचायती राज से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। पंचायती राज, ठीक है, यानी कि रूरल लोकल गवर्नमेंट, ठीक है, ये याद रखना है। रूरल लोकल गवर्नमेंट को हम क्या कहते हैं? पंचायती राज। अब इसमें क्या होता है, देखो ये पं-, ये सिस्टम है, ये पूरा एक है ना, सबसे नीचे ग्राम पंचायत, फिर पंचायत समिति और फिर जिला परिषद।
ये पूरा जो एक सिस्टम बना हुआ है इसको हम कह रहे हैं रूरल लोकल गवर्नमेंट। ठीक है, इसमें क्या होगा, सबसे पहले हर एक विलेज में या फिर कुछ विलेजेस को मिलाकर एक ग्राम पंचायत बनाई जाएगी। ये ग्राम पंचायत क्या एक काउंसिल है इलेक्टेड लोगों की। ठीक है, अब इसमें क्या होता है, मेंबर्स होते हैं। कितने मेंबर्स होते हैं ये डिसाइडेड नहीं है। किसी गांव में मान लो पांच वार्ड हैं या दस वार्ड हैं तो वहां पांच या दस मेंबर होंगे। ठीक है, उनमें से एक सरपंच भी होगा, एक उपसरपंच भी होगा, सचिव भी होगा, ये सारी चीजें होंगी। अब इसमें क्या होता है, देखो डायरेक्ट इलेक्शन होता है इसमें पंच और सरपंच का। पंच कौन कहलाते हैं? वार्ड मेंबर्स। और सरपंच कौन कहलाता है? प्रेसिडेंट। ठीक है, सरपंच का इलेक्शन अलग होता है, यानी प्रेसिडेंट का इलेक्शन अलग होता है और वार्ड मेंबर का अलग होता है। यानी कि जब ग्राम पंचायत का इलेक्शन होगा तो एक व्यक्ति दो लोगों को वोट करेगा, एक जिस वार्ड में वो रहता है उस वार्ड के वार्ड मेंबर के लिए और एक उस गांव के सरपंच के इलेक्शन के लिए जो खड़ा हुआ है उसके लिए। एक साथ दो लोगों को वोट जाता है अपना, है ना। मतलब एक ही पोलिंग बूथ होता है, एक जगह सरपंच के लिए वोट करना है, दूसरे जगह जाकर वार्ड मेंबर के लिए वोट करना है, एक ही बार में होगा, अलग-अलग नहीं होंगे। ठीक है, तो ये डायरेक्टली इलेक्टेड हैं सभी लोग। तो जो वहां पर पॉपुलेशन रह रही है वो वार्ड मेंबर के लिए या विलेज का जो हेड है उसके लिए वोट करेगा, जो भी अडल्ट है वहां पर, जो भी अठारह साल या उससे ज्यादा उम्र का है। ठीक है, तो सरपंच और बाकी के वार्ड मेंबर्स मिलकर उपसरपंच चुनते हैं। ठीक है, इस तरीके से सिस्टम चलता है। लेकिन ये भी इंडिपेंडेंट नहीं है, ये जो डिसीजन मेकिंग बॉडी है ये गांव के लिए हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी है, रूरल एरिया के लिए, विलेज के लिए। लेकिन ये जो पंचायत है ये किसके अंडर काम करती है? ग्राम सभा। अब ये ग्राम सभा क्या होती है, क्या इसका भी इलेक्शन होता है? नहीं, ग्राम सभा का कोई इलेक्शन नहीं होता। ग्राम सभा में हर गांव का हर अडल्ट मेंबर होता है, उसके लिए इलेक्शन की जरूरत नहीं है। यानी ये गांव की सभा है, हर एक अडल्ट इसका मेंबर है। और इनका काम क्या है? सुपरविजन। किसका सुपरविजन? ग्राम पंचायत का सुपरविजन करना। ठीक है, तो ग्राम पंचायत का सुपरविजन करते हैं। ये क्या सुपरवाइज करना है? उनका फाइनेंस देखना है और काम ठीक से कर रहे हैं कि नहीं। तो ये जिम्मेदारी होती है ग्राम सभा की कि साल में दो या तीन बार इनको मिलना है, ग्राम पंचायत का एनुअल बजट इनको अप्रूव करना है और साथ में ग्राम पंचायत को उनका जो परफॉर्मेंस है उसको भी इनको रिव्यू करना है। ठीक है, ये दो चीजें काम है, एनुअल बजट अप्रूव करना और परफॉर्मेंस रिव्यू करना।
ठीक है, ये दो काम है ग्राम सभा के। और इलेक्शन नहीं होता, सारे अडल्ट मेंबर्स जितने भी गाँव में वोटर्स हैं, अडल्ट मेंबर्स यानी कि वोटर्स, वो ग्राम सभा के मेंबर होते हैं। ठीक, सारे अडल्ट मेंबर्स ग्राम सभा के मेंबर होते हैं। लेकिन अब यहाँ समस्या है, हमारे लोगों को पता ही नहीं है कि इनके पास इतनी पावर है। आप गाँव में जाके देखोगे तो ग्राम सभा होती ही नहीं है, वो भी सरकार को करवानी पड़ती है, ऑफिसर्स भेज के। ऑफिसर लोग लोगों को जुटाते हैं कि भैया आओ बैठो, ग्राम पंचायत के काम को देखो, वो सही से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, उसको चेक करो, आप उनको ऑर्डर दे सकते हो, नहीं तो सब लोग मिलके, क्योंकि ग्राम सभा ग्राम पंचायत को सुपरवाइज कर रही है। सुपरवाइजर का ही तो काम है, यदि ठीक से काम नहीं कर रहा कोई तो उसको डांटना कि भाई ठीक से काम कर, ऐसे नहीं चलेगा। ठीक है, तो ये ग्राम पंचायत का पूरा एक हो गया। ठीक, इसके बाद आ जाते हैं अपन ब्लॉक पर। ठीक है, लोकल गवर्नमेंट से अपन देखो यहाँ पर लोकल गवर्नमेंट में डिस्ट्रिक्ट लेवल तक जाएँगे। सबसे पहले हो गया ग्राम पंचायत। अब ये कुछ ग्राम पंचायतों को मिलाकर क्या बनाएँगे, पंचायत समिति। ठीक है, इसे ही हम ब्लॉक या मंडल भी कहते हैं, अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नाम से जाना जाता है। अब इसके इलेक्शन कैसे होते हैं, कहीं पर इसके डायरेक्ट इलेक्शन होते हैं, कहीं पर इनडायरेक्ट। लेकिन आपके एनसीईआरटी के हिसाब से ये कह रहे हैं कि ग्राम पंचायत के जो मेंबर्स होते हैं उस एरिया में, ग्राम पंचायत के मेंबर्स किसको चुनते हैं, ग्राम पंचायत समिति के मेंबर्स को चुनते हैं। इसके हिसाब से इनडायरेक्ट दिख रहा है, लेकिन ये स्टेट वाइज जो है ना ये अलग-अलग होता है। मध्य प्रदेश में ब्लॉक के मेंबर्स भी डायरेक्टली चुने जाते हैं। ठीक है, तो ये अपन को चेक करना पड़ेगा कि कौन सी स्टेट में कैसा चल रहा है। मेरे ख्याल से ज्यादातर स्टेट्स में अब ये डायरेक्ट इलेक्शंस होने लगे हैं। ठीक, तो कुछ पंचायतों को मिलाकर क्या बना दिया, पंचायत समिति, उसे ही हम ब्लॉक या मंडल कहते हैं। फिर कुछ ब्लॉक या मंडल को मिलाकर क्या बनाएँगे, जिला परिषद। ठीक है, जिला परिषद ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पर होगी। इसके इलेक्शन कैसे होंगे, ये भी इलेक्टेड होंगे लोग, कुछ डायरेक्टली इलेक्टेड होंगे और कुछ नॉमिनेटेड होंगे, जैसे कि लोकसभा का मेंबर उस एरिया का, एमएलए उस एरिया का, और कुछ अदर ऑफिसर्स। ऑफिसर्स किसके, डिस्ट्रिक्ट लेवल बॉडीज जो हैं उनमें जो ऑफिसर्स हैं वो सब इस जिला परिषद के मेंबर होते हैं। ये सब मिलकर अपना एक चेयरपर्सन भी चुनते हैं। ठीक है, तो जिला परिषद का हेड कौन होता है, जिला परिषद का चेयरमैन। ठीक, तो ये हो गया रूरल बॉडीज कंप्लीट यहां पर। ठीक है, तो यहां हमने क्या देखा, सबसे पहले एक बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक क्या है, ग्राम सभा। ठीक है, हर गांव की एक ग्राम सभा होगी, लेकिन उसका काम है ग्राम पंचायत को सुपरवाइज करना। फिर उसके ऊपर क्या है, ब्लॉक है या पंचायत समिति है या मंडल कहते हैं इसको, और सबसे ऊपर क्या है, जिला परिषद है डिस्ट्रिक्ट लेवल पर। ठीक है, ये इस तरीके से rural bodies, rural local government. ठीक है, अब बात करते हैं अर्बन एरियाज की।
Municipalities and municipal corporation. Small town में म्युनिसिपैलिटी, बिग सिटी में म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, ठीक है। एक नगर पंचायत भी होती है, है ना। अब इसमें पॉपुलेशन के बेसिस पर चलता है। आप ऑनलाइन सर्च करेंगे तो आपको नगर पंचायत का दिखेगा जहां बीस हजार या उससे ज़्यादा पॉपुलेशन हो, म्युनिसिपैलिटी का दिखेगा पचास हज़ार या उससे ज़्यादा पॉपुलेशन हो, और म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का होता है पाँच लाख या उससे ज़्यादा पॉपुलेशन हो। हो सकता है ये वेरी भी करे, ठीक है, अलग अलग स्टेट में अलग अलग हो सकता है, ठीक है, स्टेट वाइज, क्योंकि मैंने बताया आपको अभी कि अलग अलग स्टेट स्टेट वाइज, क्योंकि लोकल गवर्नमेंट को कितनी पावर देनी है और इनका फॉर्मेशन किस तरीके से करना है ये स्टेट के ऊपर है। तो ये हो सकता है कि ये जो डेटा मैंने बताया ये वेरी करे, लेकिन ये समझ लें कि स्मॉल टाउन्स में म्युनिसिपैलिटीज होती हैं और बिग सिटीज में म्युनिसिपल कॉरपोरेशन होते हैं, और ये दोनों ही इलेक्टेड होते हैं, ठीक है। इलेक्टेड बॉडीज होती हैं जो म्युनिसिपैलिटी और म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को कंट्रोल करती हैं, ठीक। म्युनिसिपैलिटी का हेड कौन होता है? म्युनिसिपैलिटी चेयरमैन। और म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का हेड कौन होता है? मेयर। मेयर के इलेक्शंस आपने सुने ही होंगे, कितना जोर शोर से इलेक्शन होते हैं। यहाँ पर भी वार्ड मेंबर्स का भी इलेक्शन होगा और मेयर का भी। सिटी में भी वही होगा, दो लोगों को एक साथ वोट करोगे आप, एक अपने वार्ड मेंबर को और एक जो व्यक्ति मेयर के लिए इलेक्शन के लिए खड़ा हुआ है उसको, ठीक। तो ये रूरल बॉडीज और अर्बन बॉडीज यहाँ पर कंप्लीट होती हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो हमने देखा ना election rural and urban bodies का, ये किसी भी democracy में, किसी भी democracy में लार्जेस्ट एक्सपेरिमेंट है डेमोक्रेटिक democracy को कंडक्ट करने का पूरे वर्ल्ड में। यानी कि यदि हम सारे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स की बात करें तो लगभग 36 लैक्स इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं India में। सरपंच, उप सरपंच, वार्ड मेंबर्स, इन सबको मिलाकर देखा जाए ना तो 36 लाख से ज़्यादा इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं India में। और ये कई कंट्रीज़ की पॉपुलेशन से ज़्यादा हैं। कई कंट्रीज़ हैं ऐसी वर्ल्ड में जिनकी पॉपुलेशन, टोटल पॉपुलेशन 36 लैक्स नहीं है, बहुत छोटी छोटी सी कंट्रीज़ हैं, ठीक है। तो ये जो नंबर है ना कई कंट्रीज़ की टोटल पॉपुलेशन से भी ज़्यादा है। लेकिन अभी भी हमारे यहाँ कुछ समस्याएं हम फेस कर रहे हैं। क्या समस्याएं फेस कर रहे हैं? हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस है हमारी कंट्री का, इसमें हम देखते हैं कि विमेन का रिप्रेजेंटेशन बढ़ा है, democracy और ज़्यादा डीप हुई है, लेकिन समस्याएं क्या हैं, डिफ़िकल्टीज क्या हम फेस कर रहे हैं। At the same time difficulties ये फेस कर रहे हैं कि अभी भी कई जगहों पर जो ग्राम सभा होती है वो रेगुलरली हेल्ड नहीं होती। ठीक है, रेगुलर इलेक्शंस तो हो रहे हैं लेकिन रेगुलरली ग्राम सभा नहीं होती, लोग आते ही नहीं है, बैठते ही नहीं है कि ग्राम पंचायत को वो सुपरवाइज करें। एक समस्या ये। दूसरी समस्या क्या है कि भाई स्टेट गवर्नमेंट्स ने अभी भी सिग्निफिकेंट पावर्स ट्रांसफर नहीं की हैं लोकल गवर्नमेंट्स को, कुछ स्टेट्स ने ज़्यादा की है, कुछ ने कम की है। और तीसरी समस्या क्या है, अभी भी एडिक्वेट रिसोर्सेस इन्होंने लोकल गवर्नमेंट्स को नहीं दिए हैं। ठीक है, तो पावर नहीं दी, रिसोर्सेज नहीं दिए और ग्राम सभा भी रेगुलरली हेल्ड नहीं होती हैं। तो अभी भी हम कह सकते हैं we are still a long way from realising the ideal of self government. ये हमने कहा था सबसे इंपॉर्टेंट आइडिया है democracy में, ये हम रूरल सेल्फ गवर्नमेंट चाहते हैं, है ना, तो इससे अभी भी हम बहुत ज़्यादा दूर हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। ठीक है, इन सारे कोर्सेज के डिटेल्ड वीडियोस के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और ये वीडियो आपको कैसा लगा हमारे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर हमें बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसे शेयर करें। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।